हेलो वेल्कम टू बालाज एजुकेशन पॉइंट मैं आप सबका बालाज एजुकेशन पॉइंट के प्राइवेट चैनल पे स्वागत करता हूं बेसिकली गाइस आज का जो वीडियो रहेगा वो वीडियो रहेगा पंजाब करंट अफियर्स जनवरी 2021 के उपर इस वीडियो के अंदर हम लोग पंजाब स्टेट के जो अपने पर्सनल वन मंत यानि की जनवरी 2021 के करंट फेर है उनको हम लोग कवर करने वाले हैं और ये वाला जो वीडियो है बाइलेंगोल रहेगा इंगलिश प्लस पंजाबी दोनों भाशाओं में रहेगा अगर इस लेक्चर के रिगार्डिंग आपका कोई डाउट है तो आप मुझे मेल कर सकते हैं मेरा मेल अड्रेस है तब भी आपको टेलिग्राम चैनल ही जॉइन करना पड़ेगा ओके चले शुरुबात करते हैं लेते हैं आज की पहली न्यूज आज की पहली न्यूज है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2020 पहली बात इनोवेशन का मतलब क्या होता है इसा कुछ जो आप नया सोच पा रहे हो अपने आस पास के महौल से उसे हम लोग इनोवेशन बोलते हैं क्लियर ये इंडेक्स जो है निति आयोग के द्वारा दिया जाता है याद रखेगा इस इंडेक्स वस गिवन बाइदा निति आयोग और निति आयोग की अब्रिवेशन याद रखनी है कभी कभार पूछ लेते हैं याद रखेगे निति आयोग की अब्रिवेशन है ये इंडेक्स जो है मेंली तीन केड़ागिरी में दिया गया है एक मेजर स्टेट केड़ागिरी के अंदर दूसरा नौर्थीस्ट एन हिल स्टेट्स को एक साथ रखा गया है यूटीज एंड सीटी स्टेट्स को एक साथ रखा गया है मेजर स्टेट केड़ागिरी के अंदर करनाटका का रैंक वान है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स दो हजार बीस के अंदर और वहीं पंजाब को इसमें रैंक टैन पे रखा गया है मगाईज कोशन क्या आएगा कि हाल ही में निती आयोग के द्वारा इंडिया इनोवेशन इंडेक्स दो हजार बीस लांच किया गया और मेजर स्टेट केड़ागिरी के अंदर पंजाब स्टेट का कौन सा रैंक था तो मेजर स्टेट केड़ागिरी के अंदर पंजाब वास ओन दा टैन्थ पोजिशन के नेक्स स्टेट्स की के अंदर हीमाचल प्रदेश No.1 पे रहा है थे स्टेट की कैड़ागीडिके अंदर No.1 पे देली रहा है No.2 पे क्या रहा है Чंडिगर रहा है तो कोश़र हमारे पंजाब के एक्जाम के लिए दो बनते हैं इंडियाज इन्डेक्पाइण इनोवेशन इंडेक्स 2000 लिए किसके दौरा दिया जाता ए this was given by the नितिय आयोग नैशनल इंसीटुशन ट्रासॉर्मींग इंडिया और नितिय आयोग ने इंडिया इन्डियाज इनोवेशन इंडेक्स को तीन category में दिया है major state category नौर्थ इस्ट एन हिली स्टेट category यूटी ज एन्ड सिटी स्टेट्स के अंदर major state category में rank 1 करनाटका rank 2 महराष्टा और 10th position पे कोन रहा पंजाब यूटी ज एन सिटी स्टेट्स की category में number 1 यूटी रही दिली और number 2 रही पंजाब की राज़दा नहीं चंडीगड क्लियर होगी बात के नहीं होगी आगे बढ़ते हैं एक्स्ट्रा बाते जो इस index के according आपको याद रखनी है यह नितिया योग के द्वारा जिया जाने वाला second index है यानि कि यह second edition है ठीक है इंडिया इन्वेशन इंडेक्स का यह second edition है यह यह याद रखिए फर्स्ट एडिशन जो था वो 2019 के अंदर दिया गया फर्स्ट एडिशन जो था 2019 के अंदर दिया गया और यह 2020 के जो अंत में दिया गया है यह second edition है इंडिया इन्वेशन index का am I clear or not यहाँ पर आप इसको पंजाबी में भी रीड कर सकते हैं next आगे बढ़ते हैं इस question को double star लगाना है अगर मैं examiner होता तो surely मैं इसको exam के अंदर डालता देखे 550 पचास क्रोड़ रुपए की लागज से एक वालियोंगे सेंटर बन रहा है देखें वाला जींटर क्या क्या होता है गाईज वालो सेंटर क्या होता है एक तरीके का एक scientific institute होगा जहाँ पर different types of viruses की study करी जाती है तिक है एक institute होगा जहां पर अलग-लग तरीके के जो वाईरस है वो कैसे पनपते हैं कैसे जनम लेते हैं कैसे उन्हें रोका जा सकता है या future में वह कितना हाम कर सकते हैं वग्यारा वग्यारा इन सारी चीजों की study करने वाले और बेसिकली वाइरोलोजी होता ही study of different viruses am I clear or not पांसो पंजार क्रोडर पे दी लागत दे नाल वाइरोलोजी सेंटर बन रहे है पंजाब चा किठे बनूगा ए बनूगा जी मोहाली देविच डबल स्टार वेरी वेरी इंपोर्टेंट दो गल्लाय दे बार एक्स्ट्रा की याद रखनी आने इकता जड़ा पांसो पंजार क्रोडर पे दी लागत दे नाल मोहाली देविच वाइरोलोजी सेंटर बनूगा इन्हों को आई ड्यमली दूगी आई सी एम Mainly की एंडीन काॉंचिल मेडिक्ल औड रिसेर्च इंडियन responded कॉंचल और मेडिकल रिसेर्च इंडियन काॉंचल अफ चैनल और मेडिकल रिसेर्च बात कली रहा है ICMR क्या है देखे आप सब के घरों में या नॉर्मली हरे के घर में डिटॉल पाया जाता है तो डिटॉल की बैक साइट पे आप देखेगा उसको अप्रूवड कोन करता है ICMR तो कहने का मतलब क्या है इंडियन काउंसल अफ मेडिकल एंड रिसर्च एक भारतिय सरकार के अंडर काम करने वाली बॉड़ी है जो डिफरेंट डिफरेंट जो मेडिसिन्स है या मेडिकल की लाइन से जुड़े प्रड़क्ट है उन्हें अप्रूवड करती है तो ICMR जो है प सेंटर बनाया है कहां पर पूए के अंदर वड़ी वरी इंपोर्टेंट तो फॉर्स्ट आहई सिमर सेंटर बना था पूए में और दूसरा सेमर सेंटर बाने बनेगा पंजाब के डिस्टिक 2क में अंदर हम मैं क्ले इअ इसके लिए लग बाक पत्चीस एकड की ज्मीन का Headquarter है Serum Institute of India very very important यह भी याद रखना है Serum Institute of India क्या है जहां पर COVID-19 की vaccine बनती है यह भी याद रखीगा ठीक है important है एक चीज और COVID-19 की दो vaccinations अभी available है एक है आपके पास Covaxin Covaxin याद रखीगा ठीक है जी और एक है CovaShield और एक है CovaShield आपको मुझे बताना है देखें मेरे कहने का मतलब क्या है दो vaccine है जो भी available है इंडिया में एक Covaxin है और एक CovaShield है जिनको mass population के उपर लगाया जा रहा है आपको मुझे बताना है कि कौन सी vaccine है क्या वो Covaxin है या CovaShield है जो भारत की अपनी स्वय निर्मित है पूरी तरिक्के से भारत की निर्मित है Am I clear or not यह आप मुझे comment box में लिखके बताएंगे मूँव तो नंएक्स question है ऊके नेक्स question है देखे Danish का मतलब क्या होता है वो विलॉंग्स टू डैन्नमार्क जेडी चिज्जा डेन्मार्क तो बिलॉंग कर दिया ने उनना नूदेश कला जान्द है पेली डैनिश यानिकी डैन्न मार्क बेस्डिक कंपनी है जिने अनाउंस किता है कि ओहो FDI दे थे थू FDI याने की foreign direct investment ठीक है विदेश तो आना ले पैसे नू FDI किया जानदा एक तरिक के दिना सरलपाश अचे समझ लो पहले इक डैने मार्क कंपनी हैर जिने एक है यूओं पंजाब गशेक पांची क्रोकर पहलोर पहले डैननमारक कंपनी है जिने इक है कि योप मच्याब कंपनी विचेक तो FDI दे थू है उस थी इन्यमेर्ण मोनग तो दी नाम हैं यॉ पैकेजिंग company पहली company बनी है दनमार्क नी first company ज़ेडी पंजाब दे विच इक सो पची क्रोडर पर वे निवेस्टमेंट करऊड़ों एफ्डा कि इनवेस्टमेंट कितने घोगी एक company GOOD देरा बेस्डेरा बसी डेरा बसी गम्पनीय कंपनी आम हंए अई ओर महमन फाइबर अपक्टी विचे लाझ क्लिए कंपनी नूं रूं कलेगे कषीश्त कप्लेमय ज़्च्छं की है कि पहली डयनमार्ग कंपनी जिन्हें पंजाबस ह defensive 205 क्रोड रपे दी निवेश कित्ती है कंपनी दा नाम है गाईज हैटमेन पैकेजिंग क्लियर है जी ओके पहली डैनमार्क एफडियाई कंपनी जिने पंजाब दे विच एक सो पची क्रोड रपे दा निवेश कित्ता है देट इस यौर हैटमेन पैकेजिंग मोहन फाइबर नुख्रिद देगी मोहन फाइबर एक कंपनी है जेड़ी डेरा बसी बेस्द है डेरा बसी चंडिगर दे नेरे एक जगा है ओथे मोहन फाइबर कंपनीया उनुख्रिद दोगी ते खरीद के एक सो पची क्रोड रपे जेड़ा है पंजाब चीनवेस्ट कित्ता आ जाओगा एगल याद रखनी है नेक्स्ट एव इपोर्टेंट कोश्चन है गाईज देखो पंजाब दे मुकमंत्री ने राज दे ट कोफ यानि की स्टार्ट किता है तब पंजाब दा वेक्सिनेशन प्रोग्राम स्टार्ट होया गाईज मोहाली तो याद रखना है वेरी इंपोर्टेंट है इस सारे जन्वरी दे में ने जोईने ठीक है जी तब पंजाब मुकमंत्री कैप्टन नमरिंदर सिंग ने प्रोग्राम जिड्रा मोहाली तो लांच किता है जी नेक्सट नीज़े ईडाखिल यानि की इलेक्ट्रानिक दाखिल देखो एक वेब पोर्टल है वेब पोर्टल यानिक तरिक्के देनालीक वेब साइट है जड़ी पंजाब गौवर्मेंट द्वारा लांच किती गही है यू समझन तो पहला थो नू कि शब्दरा मतलब सब्जना पूगा ग्रिविनेंस गरिविनस ना मतलब की हुद़ा है लोका द्वारा आप दे सरकार्दे प्रति पे जिगेई शिकायता हुना नू गरिविनेंस कहन देने देखे, 2019 दे विच्च, सेंटर गॉर्मेंट ने, सारी स्टेट गॉर्मेंट्स नू, ते युनिन टेरिटरीज दी जिन्निया भी गॉर्मेंट्स ने, यूटीज दी गॉर्मेंट्स ने, उन्हों ने एक ओर्डर पास किता सी, कि पाई तुसी सारे अब दे उरे एक वेब पोर आब दी स्टेट दे अंदर एक वेब पोर्तल बना लिए जिता नहां किता है, ने लोंच किता है उन्हें पंजाब गॉर्मेंट्स ने दूसरा दाखिल जेड़ा वेब पोर्तल ए सेंटर गॉर्मेंट दे के डे अक्ट देता है ये अंदा जी कंज्यूमर प्रोटेक्शं ए के तहित सारी स्टेट से यूटी नो और पास किता सी क्यों आप दे अंदर अब दी स्टेट दे अंदर एक वैब पोर्टल बना अंगे जिदा नाम होगा इदाखिल जिथे लोग का दिया ओनलाइन शिकायता दा इक त्रिकेनल निप्टारा हो सकुगा मेरी गल कलिए रहके नह अब दी स्टेट दे अंदर इदाखिल वैब पोर्टल नू लॉंच कर चुक याने ता दो कोशन निकल गे हाली दे वीच केडी स्टेट ने इदाखिल वैब पोर्टल लॉंच किता है तही किता है जी पंजाब ने till today किनिया स्टेट सथे यूनिन टेरिटरी स्टेटिस खपतकार सुरख्या एक्ट दोहजार उन्नी जेडा की सेंटर गवर्मेंट वल्यों पास किता गया है नेक्स चल गया है ओके देखे लिस्ट ओफ पदमा आवार्स तौन्वे पता होना चीद है कि भई चरि 26 जनवरिनू न अ हर साल रिपब्लिक देख आले दीन पदमा आवार्स दा नाॉन्समेंट किता जन्द है याद रखें Ş planning अज two आंदा तौ hic आड़्डम वीभूषण ऑवड माव इभूशन और नंबर ठरी थे आट य थोड़ेगो लए पदम भूशन अवडढ हो विभूशन है एंप पदम भूशन पदम भूशन अवॉड नंबर चार ते agrad ये पदम शिरी अवॉड पदम शिरी अवॉड टिय नंबर चार अउंड मिअ इसnia महीद्य विच्च छबवी जनवरी पदम इवार्स मेंट किता गया काल क्लीर रखनी है टोटल 119 विनर्ज नूव पदम इवर्स तक दम ऱुजिद्थे गएने यह विच्छु सत पदम आवर्स जिटेने पदम वीभूशन देने 10 पदम जड़े ने पदम भूशन देने ते 102 अवाड्स जड़े ने पदम शीरी देने मेरी गल समझ आए कि नहीं आए total 119 पदम आवाड्स अनाउंसमेंट किता Аगया जी देविच्व सत पदम भीबूशन 10 पदम भूशन ते 102 पदम शीरी ने एक्सो उन्नी दे विच्चो ट्वंटी नाइन से जेडिया ने वुमेंज ने जिनना नूँ विनर्स दे तौर ते अवाड मिले उन्हें दे विच बाई जी पंजाब दा कोश्चन की बनुगा जड़ा ते आनना संजीयो पदम शिरी जी दे विच एक्सो दो अवाड ने जिता गया जिमें की मिस घजनी बैक्टर है इनननु ट्रेड अंड इंडस्ट्री वास्ते पंजाब वलियों पदम शिरी अवाड दिता गया लुद्या ने दी रहना ले ने ठीक है जी ठीक है जी मिस परकाश को रहे इनननु सोशल वर्कर दे तौर ते पंजाब दे विच अवाड दिता गया डॉक्टर रतनलाल वेरी वेरी इंपोर्टेंट इनननु मेडिसन दी कैटागिरी दे विच एभी पंजाब तोने अवाड दिता गया ता टोटल एक सो उननी दे विचो एक सो दो पधम शिरी अवाड ने औरना एक सो दो दे विचो पंज बंबे पंजाब दे मुख मंत्री कैटन मनिंदर सिंग ने एक मिशन लॉजन रोजना कहलो लॉज किती है करकर रोजगार ते कारोबार मिशन इस मिशन दे तहत या इस योजना दे तहर जेड़ा है कोशन की बनऊगा हाल ही में किस स्टेट ने घरगर रोजगार ते कारोबार मिशन लॉज किता है पंजाब स्टेट दवारा नेक्स अगला जी डबल स्टार लगाए इस निउस के उपर ठीक है देखें कोशन में पूचा गया है कि किस राजसरकार ने लोका नू राज सकार दी डारेक्टरी विच डिजिटल पहुंच देन लई एक मुबाइल एप्लिकेशन जीदा नाम है डिजीनेस्ट क्या नाम है डिजीनेस्ट लॉंच किती जिसनू बटन दे क्लिक नाल स्मार्ट फोन नाल लिंक किता जा सकते हैं सरलपाश आदे विच के ये कि केडि स्टेट गॉर्मेंट ने एक एप्लिकेशन लॉंच किती है जीदा नाम है डिजीनेस्ट ये जीडी एप्लिकेशन है नॉर्मल जीडी आम पबलिक है उन्हों स्टेट गॉर्मेंट दी जीडी डारेक्टरी है जिमें हर एक जीले दा जीड सारी चिज़ डिटेल देविच एक्स्प्लेंड होन गया ताकि लोकों ने कोई था थे अब दिस स्टेट गॉर्डमेट देना अल कोनेक्ट किता जा सकते है ए अपना नाम है डिजी नेस्ट क्लियर होगी गल के नहीं होगी ए एप लॉंच किती है खुद साथे पंजाब गॉर किता है जातर ता पजड़ा गुगल मैं पर इंग्लीज देख दिया ठीक है जी हुन गुगल मैं अपनू पार्त दी दस जडिया शेत्रिया या वर्नेकुलर या लोकल पाशा माने ए देविच एक्स्टेंड किता गया उन्ना विच्छो इक पाशा है पंजाबी ते टोटल पाइदे विच्छ गुगल मैं अपने आप दी जडी स्पोर्ट या ओकेडिया या किनिया दाशपार किनिया पाशा मा दे विच्छ एक्स्टेंड किती है ता टैन न्यू लेंगिज दे विच्छ एक्स्टेंड किती है जिरे विच इक सधी मदर टंग पंजाबी भी है और सभाए इनियूज रिलेटेड है जी विच्टे डिवह गढ़िचिस अर्षि गत प्रभाए पहलिच्टे अजैन यूस विच्ट刈 है जड़ी च्रभाविच्टश सथी ये जिड़ी इंडिया दी दी एर टैक्सी सर्विस पहली एर टैक्सी सर्विस है जड़ी ए स्टार्ड किती गी है हर्याने द्वारा तेहे पहले फेस दे विच फर्स्ट फेस दे विच एक कित्थे दो कित्थे चलोगी फर्स्ट फेस चलोगी जी चंडीगर तो हिसार दे विच वेरी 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 लौंज कितिकी कि एक बहुत पुरानी स्कीम के तुरे देश का आम नागरिक Sou Part-book आम नागरिक जिरे विच गौवर्मेंट इस गल वास्ते प्रतिबंद है कि उस सस्ति फ्लाइट्स चलाओगी ताकि आम लोग भी एर सर्विस दा मजा ले सकन या उदे नाल कनेक्ट कर सकन उसी दे तहत रीजनल रीजनल हुंगा की शेत्रिया छोटे स्टेट्स दे शेत्रा न नेक्स चीरी चीरी और ससुरी क्चीर दे अनधियोंगा की इन हाज़ टाकि शर्यार भी जाधी प्रतर वचाई माज़ो में मैं टाकि होंगतान स्टे कर्याम हीजनल विचे नू लॉंच किता गया है हिसार तो किते देरा दून तक थर्ड फेस दे विचे दो नमे रूट एड़ कर दिते गए ने पहला चंडीगर तो देरा दून दूसरा हिसार तो तरम शाला ए याद रखियो तरम शाला हिमाचल प्रदेश नेक्स्ट इंडिया दे जेड़े एजुकेशन मिरिस्टर ने मैं उरे इंडिया दे एजुकेशन मिरिस्टर दी गल कर रहे हैं जिनरा नाम है रामेश पोख्रियाल निशांक उना ने एक कॉन्फरेंस कॉन्फरेंस कीम दिया है एक तरिके देनाल मीटिंग जड़ी किसे खास मुद्देर होते विचार रखन वासा किती जम्झ एक कॉन्फरेंस धा इंडिया याने की स्टार्ट किता है कॉन्फरेंस धा नाम है एजुकेशन सांतव 2020 तेड़कॉन 2020 एडुकॉन 2020 कोशन की है हाल ही दे विच दे 25 प्रब मिश्च रामिश पोक्रियालने ďक कॉन्फरेंस दा इन्युज्जरेशन यानिगो还फ कितना है कॉन्फरेंस दा नाम है डुकॉन 2020 2020 एहे जेडी Conference है एहे Central बठिंदा युनिवर्सटी दे विच रखी गई सी ठीक है जी एजेडी Conference है गाइस तुसी याद रखनी है एस Central युनिवर्सटी ऑफ पंजाब जेडी की किते है बठिंदा दे विच लॉंच किती गई सी वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोशन ठीक है जी देश दे एजुकेशन मिनिस्टर रामेश पोख्रियाल द्वारा दो दिन दी वर्चुल वर्चुल होंदा है ओनलाइन एक कॉन्फरेंस लॉंच किती गई जिस कॉन्फरेंस दा नाम है एजुकन 2020 एजुकेशन जेडी 2020 कॉन्फरेंस या Central University of Punjab जेडी की बठिंदा दे galtry awards क्या होते हैं कि वह ओवार्ड जो बेसिकली बहादूरी के लिए जाते है जैसे की महावीरचकर हो गया थे देखर है घृष्ट ये ऐगायस्त गलेंट रिय जी जैसे की परामवीर जाकर हो गया यह highest galantry award है मतलब सबसे बड़ा बहादरी का पुरुसकार है ठीक है उसके बाद जैसे वीर चक्कर हो गया clear है जी और उसके बाद जैसे शौरया चक्कर हो गया यह हर साल जनवरी के महिने में रिपब्लिक दे के आसपास दिये जाती है clear होगी परम्विर चक्कर इस साल किसी नहीं दीया गया पहली तो यह याद अखने महा विर चक्कर जो है यह दिया गया इस साल करनल संतोश बाबु को किसे करनल संतोश बाबु को करनल संतोश बाबु को दिया गया पोस्ट यू मसली मतलब मरं तो बाज दिता गया करनल संतोश बाबु बेहार रेजिमेंट तो बिलॉंग कर दे सी थो नू पता है भी बिच दी इंडिया ते चाइना दे बड़े हालात बिगर इसकी बिगर के सी गलवान व इनना नू महावीर चक्कर देना समानित किता गया मरन उपरांत दे विच्छ बिहार रेजिमेंट दे है अवसर सी पहली का लेए याँ रखनिया ठीक है जी वीर चक्कर जेड़ा एहे पंज बंद्या नू दिता गया वीर चक्कर जेड़ा इस साल 5% दिता गया ओना पंज दे विच्छो इक पंजाब दा जेड़ा है नोजवान है जिना नाम सी गुर्तेज सिंग थार बटालियन ऑफ पंजाब तो इनना दी रेजिमेंट दा नाम है मांसा दे ही रहनाले सी इनना नू वीर चक्कर दिता गया एह भी उस गलवान का टी दे विच्छ चडब दे बहुत होगी शहीद होगे तक कोशन की याद रखना है कि जड़ा वीर चक्कर अवार्ड है टोटल पंच लोग का नू दिता गया है पंच दे विच्छो इक पंजाब है गुर्तेज सिंग केड़ी बटालियन तो बिलॉंग करता है थार बटालियन ऑफ पंजाब रेजिमें मेरी गालर क्लियर के नहीं है मांसा दे रहना ले सीघे इस दो लाभाड होर की याद रखोंगे तुसी इंदी स्पूर्टमार कि सुब्वेदार संजीव कुमार्ण कीर्ती चककर अवार्ड Fall सुब्वेदार संजीव कुमार्ण цен भी पोस्ते हूंकिसले अनुष पे दोजलत बाध ऑगे थां ये पुछा जावे शोरयचकर अवार्ड कीनूर्ड़ित्टगा तर इस सालonly beingarg याद रखने मेजर अनुज सूध देता गही है मेजर अनुज सूध देता गभाइए ठीक है एक ओर पर सब्रश्या को शुड़े चख्र रहा उर्चाप कर राइफले में नहीं आरइफं अनुज अडा मतलब राइफल में ने प्रणब प्रनब जोती दास ता दो लोका नू इस साल शोड़य चक्कर रवाड दिता गया मेजर अनुज सूध नू ते राइफल मैन प्रनब जोती दास नू प्रम वीर चक्कर रवाड किसे नू नू दिता गया वीर चक्कर रवाड पंजबंद्या नू दिता गया न चो एक पार का टीच जेडी पंजाब दी जेडी इंडिया दी सेना दी टुकडी चाइना दी सेना दी टुकडी देना पी डिसी ओधे हैड सी गे अगे बात देयां नेक्स्ट हीरो मोटर कॉप देखे एक कंपणी बारे पंजाब देविच हरिकनु बता होगा क्योंकि बचपन देविच मोस्ली जेडासी साइकल चला है वो हीरो कंपनी दा सी ता हीरो मोटर कॉप एजडी पार्थ नी पहली टू विलर कंपनी दो पहिया कंपनी बनी है जिना ने 100 million production complete कर लिए 100 million production याने की 10 क्रोड वहिकल जड़े ने ओ complete कितेने manufacture कितेने पार्त देते हाथ देविच हीरो मोटर कोप है पार्त दी पहली टूविलर कंपनी बनी है जिना ने 10 क्रोड टूविलर कंपनी प्रड़क्षन कंप्लीट केती है ने 10 क्रोड वहिकल से 11 gladag m Catalud 11нения ॥ तैहें इंडिया थी पहली कंपनी बनी है जिना ने 10 क्रोड टूविलर मेनुफेक्टरिंग complete किती है यह याद रखी हो clear है जी next अगे बढ़ गया जी कुछ डेज ने गाई जेड़े की special असी लेटर रखे ने women's दे नाल क्यों रखे ने अगे जड़ी news है उन्हों समझन जसानी होगी छे फरबरी नू मनाया जानता है international day of zero tolerance to female genital mutilation यानि की zero tolerance और्थ जनन विकार लई अंतरास्तिय दिवस यानि की female दे अंदर जरा genetic परिवर्तन होंदा है ठीक है उन्हादे इक तरीके दे नाल बॉडी दे विच जरा genital mutilation आठ मार्च अंतरास्तिय महिला दिवस तेई जून इंटरनेशनल विडोस डे यानि की अंतरास्तिय विद्वा दिवस दे तौरते मनाया जानता है पंदरा तुबर इंटरनेशनल डे ओफ रूरल वुमेन यानि की अंतरास्तिय दिवस जेड़ी की पेंडू और्ता दू याद कर दे होई मनाया जानता है ठीक है जी इंटरनेशनल डे ओफ रूरल वुमेन नेक्स्ट पच्ची नवंबर इंटरनेशन डे फोरदा इलमिनेशन ओफ वाइलेंस अगेस्ट वुमेन यानि की अंतरास्ट्य दीवस जड़ा की ओरता खिलाफ होन वाली हिंसा देखात में लिए कम करता है उन्हें दी जरूरत क्यों पड़ी देखिए हर साल चोवी जनवरी नूम नाया जानदा है नेशनल गर्ल चाइल्ड डे हर सा तरह के फार बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ एक बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है ये च्शे साल कंपलीट फियस चोवी जनवरी बल्टी बचाओ ठीश साल ममेंट ने च्षे सल क॑ स्केम जहें लातिड गर्लव्राव कितने ने इन्वर्मक किता है कि ओ पूरा दा जरा जन्वरी दा मनत है और गर्ल चाइल्ड नूं समर्पिद कर दै ते दो टा reflect आज़के नहें ती कर दरे पशह Etam के तृष थी एंडरह दी कुए है थी ठीपल अबपरुर्मरेंट नास्य कि दोणा उत्तरा घंदे सी एम ने कि कुडिन एक गरल लनो एक दिनदा उत्तरा घंदे-स बनाया सी उस लड़की लाइनम दासे इनुट्रा इक दिनदा डायागया सी चोवे जन्वरं नों नेशनल घंड देदी डवर्ण क्लेर आजी नेक्सट ay ओके यह थोड़ा जाएक साइंटिफिक कवरेज है इन्हों त्या आन्ना संजन दी कोशिश करियों इन्हों बोल देने स्प्रिंट्रोनिक्स is Trahini proof smintronics कई हुद था है उसे बच्पन दे विच इलेक्ट्रो अफ़ा जनना- CAN मुवक्न कर दा है स्टावा दे तेज कर दा है ये उस परिकिर्यार्ण बचेयानूं physics से विच्छ पिंच्टरों नाल जानेहें जानेहें उन्हें नीज्स भार क्या हुआ है। साइन्टिस्ट ने इंसीट्यूट ऑफ नैनो साइन्स एंड टेकनोलजी महाली एक इंसीट्यूट है जिदा नाम है इंसीट्यूट ऑफ नैनो साइन्स एंड टेकनोलजी ए महाली दे विच पंजार दे विच एक कम करता है कि दे अंदर इंसीट्यूट ऑफ देपार्टमेंट of science and technology of the Indian government एना ने एक 2D 알क्टरोण दी डिस्कावरी किती है मोहाली दे वीच साइन्टिस ने 2D elekटरोणीज दी discovery किती है 2D electronic मतलब जेडा proton है ओएक कोई टाइम ते 2डिमेंशंच को मपाऊगा ने नार्मली ज़र electron स्पिन कर दे है वो इक कोई डिमेंशन चे स्पिन कर दे है उरे इलेक्ट्रोन इक कोई टाइम ते दो डिरेक्शन दे विच कुम पाऊगा जीदे दे नाल एक खास त्रीके दी गैस पैदा हूं दी है एदी डिस्कवरी किती है मोहाली बेस्ड एक इंसीट्यूट ने जीदा नाम है इंसीट्य नेनो साइन्सटे टेकनॉजई जीड़ा की कम करद अंडर की दे इंसिट्यूट तुट्यूट ऑफ साइन्स टेकनॉज़ई आफ इंडिया देता है लेंगयत की बात के नहीं होगी आगे बड़ते हैं जी रएक मतलब उंان कि यृलोका भी मोत हो चुकी है एक पज़न गान निरिंदर चंचल है इन्ना पाजनद सिंगर नहीं मौत होई है। तेहो एक हिंदु फेविली तो बिलॉंग कार दे सी इनना जड़ा जनम होया सी अम्री सर दे विच होया जी-। थीक है जी था इक होली सिंगर ने पवित्तर गाने गहना आले या पजन गानाले सिंगर ने जिननरा नाम है नरिंदर चंचल एक केड़ी स्टेट तों बिलॉंग कार दे सी पंजाब तों पंजाब दे विच कितों बिलॉंग कार दे सी अमरिसर दे विच्चों इना दी रिसेंटली मौत हुई है नेक्स्ट इन्यूस जी तुसी परसाग दे हो यह विच कुछ दसनाला है नी पंजाब गवर्मेंट ने तिन IPS ऑफिसर नूँ प्रमोड किता है ठीक है जी उनना ने प्रमोड करके एडिशनल डिरेक्टर जर्नल ऑफ पुलिस दे रैंक ते ओलड़ी है गे सी उनना नूँ एड और टीरिजी पी तो दीजी पी बना दित्ता गये तिन IPS ऑफिसर ने जिना नूँ पंजाब गवर्मेंट ने एडीजी पी दे रैंक तो प्रमोड करके की बनाया गया फिकी नाम है इकता नाम है जीनाओ संजीव कालरा दूसरा भीके उपल तीसरा प्राग क्या इनक दिना न लिटल बुक ओफ इंकरेजमेंट ए बुक लिखी है दलाई लामा इस हाइनस दलाई लामा जिड़े की तबैटियन यानि की तिबद विच्छ बुद्ध तरम दे जड़े सब्धों बड़े लिडर बने गए ने दलाई लामा ठीक है जी इनना इक बुक है दा लिटल बुक अरेजमेंट एक बुक है जी प्रेंका चोपड़ा बोली बुर्दी बहुत बड़ी हिरोई ने लिखी है अनफिनिष्ट अनफिनिष्ट एक किताब है जी पार्ते भूत पूरव यानि की पार्ते फॉर्मर उपरास्टपती वाइस प्रेजिडेंट मुहाम्मद हंसारी अफ लाइफ ठीक है जी बुक दा नाम है बाई मैनी और हैपी एक्सिडेंट री कोलेक्शन आफ लाइफ बाई मुहाम्मद अंसारी फॉर्मर वाइस प्रेजिडेंट आफ इंडिया तिनों की ताबबा यार रखेगा चलिए लेते हैं आज की पहली निउस पहली निउस बैंक आफ इंडिया जीनों सि कहने है पार्त दा हिस सेंट्रल बैंक है सारे जसीजन जो है बैंकिंग सेक्टर देना जुड़े हुए लगपा कारवी लेंद आ है अरभी ने हाल ही दे विच एक कैमपेंच लाया है कैमपेंच लाया है कैमपेंदा नाम है यार फीचरिंग व तो अड़ा फेस ते तो अड़ा फेम इस्तमाल करांगे ताकि आसी पब्लिक यानि की लोग का नू अवेर कर सकीए की दे बारे साइबर फ्रॉड बारे साइबर फ्रॉड इसकी हूं देने जी कई बार आसी अब दी email ID open कर दिया हूं दे विच लिंक का आंदा है जी ते click करो त मिलेगा एक्स्ट्रा थुनू फोन जान देने जी तो अड़ी लॉटरी निकल गी ऐसी फिलाने बैंक दी तरफ तो बोल रहे हैं जातर ऐसे कॉल्स जड़े नहीं जातर संडे नहीं आंदेने ताकि तुसी आदे बैंक नाल कॉंटेक्ट ना कर सको इस त्रिक्के दे जड़े फ फेम त्योना दा चेहरा इस्तमाल किता जाएगा ते कैंपें दा नाम किया है फिच्रिंग वाइरस क्लेर होगी गल के नहीं होगी उड़े तुसी पंजाबी देविच भी पाढ़ सकते हो आरबे ने पंजाबी गायक रैपर वाइरस देनाल इक एग्रिमेंट किता है ताकि छों जंतक जागरुकता मोहीम नू चला सके लोग का नू साइबर तो ख़तर ही तो बचान वास्ते क्लिर जीने next mcq किस त्रिक्यनल बनेगा देविच mcq त्रिक्यनल बनेगा दा फिच्रिंग वाइरस यानि की वाइरस मोहीं दी शुरुवात केड़े बैंक द्वारा किती गई है यह किती गई है जी RBI द्वारा RBI यानि की रिजर्ब बैंक आफ इंडिया इने बारे कुछ एक्स्ट्रा अलगला भी मैं दस सूंगा थो नू नेक्स्ट देखे RBI ने अलड़ी एक केंपेंच ला रखे है लोग का अनू अलग अलग क्रिक्के दे फ्रॉड तो वेर कंदवास दे उस केंपेंच दा नाम है बहुत बर्ग तुसी टीवी एर्च भी सुने होगा RBI कहता है जानकर बनि अलग हाल ही में RBI ने केड़ा केंपेंच लाया लोग का नू साइबर फ्रॉड तो भचान वास्ते दा फुचुरिंग वाइरस एदे विच ओना ने पंजाबी रैपर सिंगर वाइरस दे नाल एगरिमेंट किता होना दा नाम होना दा चेहरा तो नारा फेम इस्तमाल किता ज इक्से बाते जो आपको огрवे के उपर याद रखने है गउस पहली कि already at present गवरनर uponश कोननी ता अर्वेदे इस समय गवरनर ने शक्ति कांट दास शक्ति कांथ दास इस वक्त जर मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं आरवेदे गवर्णर ने शक्ति कांथ दास हो साग देगा इस तो अड़कोले वीडियो मी ना दो मी ने या तिन मी ने बाद पोंचे ता मेरी सलाह है कि इस ही वक्त वीडियो नूँ पॉज करके पहला क्रॉस चेक कर लो कि इस वक्त भी आरवेदे गवर्णर शक्तिकांदास ने ठीक है जी क्लियर नेक्स्ट आरवेदे इस समय तिन डेप्टी गवर्णर ने पहला डेप्टी गवर्णर है आरवेदा M. रावेदे एम राजेश्वर राव नेक्स्ट अगले डेप्टी गवर्णर ने एम डी पात्रा एम डी पात्रा नेक्स्ट डेप्टी गवर्णर ने आरवेदे M. जैन एम के जैन ता इस वक्त गवर्नर ने शक्तिकांदास डेप्टी गवर्नर ने एम राजेश्वर राओ, एम डी पात्रा, एम के जैन एक फोर्थ आरबे देप्टी गवर्नर सी उनने कुछ टाइम पहला जेडा की उनना दा टैनीूर खत्म हो गया है, यानि कि इक डैप्टी गवर्नर दी पोस्ट खाली है, क्लीर है? तुसी मेनों दसना comment box देविच लिए खिर डेप्टी गवर्नर ने रिसेंट लिए जेडा हाह, उननना दा टैनीूर खत्म हो गया है, सिता उन्हाने रिजाइन किता आप दी पोस्त तो उन्हाना नाम मेन्यू कमेंट बॉक्स दे विच तुसी दसना है क्लीर होगी आर बेई दा जिड़ा एंबलम है चिन जिनु अपपा कहने आएंबलम है गाईस ओ है गया टाइगर अंडर दा पाम ट्री गुगल करके देखो टाइगर अंडर दा पाम ट्री पाम हुंदा है खजूर दा पेड टाइगर अंडर दा पाम ट्री खजूर दे पेड दे थले खड बनाता तो एक अंग्रेज आर्बे का पहला गवर्नर होगा तो वो थे आस्बॉन स्मित आस्वे आर्बिय के पहले गवर्नर थे आस्बॉन स्मित ये भी याद रखना है और अगर पूछा जाए आर्बे के पहले इंडियन गवर्नर कौन थे तो आर्बे के पहले इंडियन तो आप ढूंडिएगा कि कोई फीमेल आज तक आज तक आरबी के इतिहास में कोई महिला कोई फीमेल कोई औरत सब तो वड़ी केडी पोजिशन तक पहुंची है कि कोई फीमेल आरबी गवर्नर तक पहुंची है या कोई फीमेल सब तो वड़ी पोस्ट या डेपुटी गवर पंजाब स्टेट कैबिनेट ने रिसेंटली अप्रूव किया है मिशन लाल लकीर in all villages क्लियर कोशन पुछा गया है कि कोंसी स्टेट की कैबिनेट ने हाल ही में मिशन लाल लकीर अपने सारे villages के लिए अप्रूव किया है मिशन लाल लकीर हुंदा किया है ओ भी आप पर डिसकस करांगे मिशन लाल लकीर जड़ा स्टेट गौवर्मेंट पंजाब दे द्वारा लॉंच किता गया ते सेंटर दी केडी स्कीम दे अंडर लॉंच किता गया है ओ भी डिसकस करांगे पहला कोशन देख देख दिया विच lagir jida land यानि कि जमीन दे नाल जुर्वए तरिके दी जमीन दे नाल जुराए now non agricultural यानि कि जी घैर खिटी बारी जमीन पिंढप भगे आबादी दी जमीन जीते वसो रहं दी है habitat litejer जमीन है ओदे वास्ते हे scheme launch किती गी अगर्ड जमीन वास्ते ठीक है जी पहली गल केंदा जी की फाइद है मिशन लालकिर्दा people who have been using village land for a long time will be given land rights and also power to monetize the property rights under the mission लालकिर्दा केंदे जडे पिंड दे लोक ने काफी लंबे time तो village याने की पिंड दी जमीन दा इस्तमाल कर रहे ठीक है उन्हानों permanent print दी जमीन दा दिकार दे रिता जाओगा चाहें उन्हान को ले property दे काफ़ात हैगे नहीं या नहीं हैगे clear है उन्हें दा फाइदा की होगा जरो उन्हान को ले property दे permanent जेडे ने rights आ जानगे उन्हान वो इस property दे लोन ले सकनगे ठीक है और काफिज गिर्वी रख्यों पैसे दा इस्तमाल आप दी लाइफ नू बैतर करने वास्ते कर लें किसे भी तरिक्के दा इस्तमाल किता जा सकता है mission लाल लकीर दे अंडर तक केंद आप आप किया गाइस दो चीजा याद दखने हैं कि पहला केडी स्टेट कैबिनेट ने mission लाल लकीर आप दे सारे पिंडादे वच लाँंच गिता है ता किता है पंजाब ने दूसरा ए प्रापटी देनाल यानि कि लैन्ड देनाल जुड़ा है mission है तोरे वेच विचि किस ट्रिक्के दी जमीन दी कल हुंदी है इदे विच गल हुंदी है ओ जमीन दी जिडी non agricultural जमीन है गैर खिती बाड़ी जमीन है अबादी दी पिंड दी अबादी दी जमीन है पिंड दी habitation दी जमीन है ओधे rights देन दी गल किती गी है ताकि लोग का नूँँ ओधे rights मिल सकन त्योना नूँ property नूँ monetize किता जा सके money दे विच कनवर्ड किता जा सके मेरी गलतिया ना सुनियो next हुन आपप देखांगे कि जड़ा mission लाल की रहा है इस center government दी केडी योजना या scheme दी अंडरांद है इस mission लाल लकीर एक कोशन भी याद रखना है important है तो पुछे जा सकते है हुन स्वामितव स्वामितव जेडी योजना है इदी अब्रिवेशन बहुत वार पुछी जा चुकी है याद रखना अब्रिवेशन है जी survey of villages and mapping with improved technology in villages area या सरलवाश्या दे विच कहिए पिंडा दा सर्वेखन अते पिंडा दे खित्रा विच तंदरुस्त टेकनोलोजी नाल मैपिंग करना एगल याद रखियो clear है स्वामितव योजना जेडी हले तक 6 states दे विच लॉंच हो चुकी है जी दे विच पंजाब एक है एगल भी याद रखना ठीक है स्वामितव योजना नू प पंचायती राज दिवस निकल के गया है या पंचायती डे निकल के गया है तो उसी में नू दसना है कि असी इंडिया दे विच नेशनल पंचायत डे यानि की राष्ट्य पंचायत दिवस कद सेलिब्रेट कार देया कमेंट बॉक्स दे विच लिखके दसी हो ते पार्त दी पहली पंचायद कित्थे बनी सी जे दस साग दे होता ये भी दसी हो कमेंट बॉक्स दे वेच क्लिर है जी चलिए थोड़ा जा लॉंग जुरूर है प्रोसेस मैं द्वारा याद करवा देना कि पंजाब कैबिनेट ने अप्रूफ किता है मिशन लाल लकीर इस मिशन लाल लकी रहे उस सेंटर दिस्वामीतव योजना देंडर कम करेगा बस एगल याद रख लेना क्लियर जी नेक्स अगे बढ़ाएं से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है पगडी संभाल मुवमेंट सब तो पहला दा सनू पगडी संभाल मूवमेंट समजन वासते अजीत सिं बारे पता होना जरूरी है अजीत सिंग जी कुलीでも र olduğ très simple, old person must retain उनिसो सत्त दे विच इक मूवमेंट चलाई गई सी उस मूवमेंट दा नाम सी पगड़ी संभाल मूवमेंट यानि की पगड़ी संभाल आंदोलन मैंने की समझाया की एक बहुत बड़े साथे फ्रीडम फाइटर होय ने पगर सिंग दे चाचा जी दैड़ी और अजी सिंग अजी सिंग्जी दे द्वारा उनिसो स्त दे विच अजदी तो पहला एक मूवमेंट चलाए गई सी मूवमेंट दा नाम सी पगड़ी संभाल मूवमेंट यानि की पगड़ी संभाल योजना या पगड़ी संभाल आंदोलन जो भी तुसी कहना चाने 75 यह अंदोलन 2007 दे विच उस समय जड़ी बरतानिया सरकार सी उस समय जड़ी ब्रिटेन गॉर्मेंट सी औरना खहलाफ चलाए गई fitted क्यों चलाए गई गई cold सै एक successful farm movement सी यानि कि खेती नन जुड़ा होया निक आंदोलन से जिनने की ब्रिटिश गॉर्मेंट नूँ फोर्स किता सी कि ओ आप दे जेड़े तिन खेती नल जुड़े होए कानून ने उन्ना नू वापिस लेले क्लियर है तेया नल समझो अजी सिंग ने उन्नी सो साथ दे विच एक मूवमेंट चलाई पगड़ी संभाल मूवमेंट यनकी पगड़ी संभाल अंदोलन जीरे विच ओनना ने उस समय दी ततकाल उस समय दी जो बरतानिया सरकार सी उन्नू फोर्स किता सी कि तेरे जेड़े अ नैशनल फार्मर्स ने या जिना नो तुसी कहलो संयुक्त किसान मूर्चा संयुक्त किसान मूर्चा ने हाल ही दे विच अजीत सिंग नो याद कर दे हुए उन्ना दे जनम दीन वाले दिन यानि कि तेई फरगरी नू पगड़ी संभाल दिवस दे तौरते सेलिब्रेट कित तेई फरबरी नो क्यों तेई फरबरी नो लांच किता गया क्योंकि जिन अजीश सिंग जी रा जनम दीन वतन आ है तेई जी सिंग ने उन्यस्त सथ दे विच पगड़ी संभाल मूवमेंट पगड़ी संभाल इक कांदोल्लन शुरू किता सी जीने उस समय दी बरतानिया सरक जी दे बारे extra कुछ यहां दखने आने जगी पग सिंग जी जडे फादर सी उन्हारा नाम सी गा किषण सिंग ते उन्हारा एंकल सी अजी सिंग ठीक है जी इके नारा एक रैवलुशनर याने की गदरी फ्रेंड सी गा जीदा नाम सी कसिट्टाराम तिन्हारे मिलके एक बनाई सी जी दा नाम सी पार्थ माता सोसाइटी ता पहला कोशन पार्थ माता सोसाइटी की ने बनाई तिन लोग का दवारा बनाई गई सी पार्थ माता सोसाइटी ठीक है जी इसी गे किशन सिंग जीडे पागर सिंग जी फादर सी पागर सिंग जी चाचा जी अजी सिंग त इस तो इलावा अजी सिंग जी द्वारा एक जर्नल भी चलाया जहनदा सी जर्नल यानि की जिन्हों सरल पाशादे विच्चा सी रसाले या मैगजीन कहने या ठीक है अजी सिंग जी द्वारा एक मैगजीन भी चलाया गया सी मैगजीन दा नाम सी याद रखियो पेश्वा अगे बाद देया है यह भी कोशन गाइज इंपोर्टेंट है यहनुं एमसी के उधे फॉर्मेट दे विच में लेके आए ताकि तो नुए समझ आ जाए ठीक है जी केंदा जी विचो फॉलिंग बिकेम दा फॉर्स्ट स्टेट और यूनिन टेरिटरी इन इंडिया तो एमसी के उधे फॉर्मेट दे विच पुछ रहा है इनना विचो केड़ी पहली स्टेट यानि की राज्य और यूनिन टेरिटरी या केंदरी शाशीर प्रदेश है जिनने एक खास तरीके दी वाच लांच किती है जिनों कार्बन वाच क्या जानदा है जेड़ी की मुबाइ एक्मोस्फियर दे विच चड़े गया है या उधे द्वारा किनना कार्बन जेड़ा पॉल्यूट किता गया है इनना विचो केड़े पार्त दा पहला राज जा केंदरी शाशीर प्रदेश बन गया है जिसने कार्बन वाच लांच किती है जो किसे व्यक्ति दे कार्बन किननी कार्बन वाच है तो अड़े खोले तुसी पेट्रोल पंपते गए तुसी पेट्रोल पंपते आप दे ऑफिस गए तुसी जित्थे जित्थे रूखे उत्थे तक तुसी किनना अब दी गड़्डी दे विच्चो कार्बन लांच किता किनना पॉल्यूशन फेलाया उ खास करके carbon dioxide विशेश मनुखी गतिवीदियां द्वारा वायू मंडल विचे जारी किती जान दी है कंदा जी carbon footprinting की है की इक त्रिके दी green house gases गेशी जेडिया हुझ जेडियां की जिना करके वाता वरंदे विचे तापमान वाद्दा है जे तुसी बज़पन दे विचे green house effect पड़े हुझ जिन्ना करके कि आठ वाता वरंदे विचे तापमान वदे गा जिन्ना करके जडी पोल्स दे उत्ते बर्थ परिया है administrative head को ने जे तुसी पंजाब जी के लिए वीडियो देखिया उदे विच में ने चंडिगर एक्ट 1984 पड़ाया है जिदे विच में ने दस्या है कि चंडिगर एक्ट 1984 दे विचे तैय कारदित्ता गया सी कि जेड़ा भी परसंद पंजाब दा गवर्नर होगा ओही आटोमेटिकली चंडिगर दा administrative head भी होगा यानि कि इस समय जो पंजाब जे गवर्नर ने वीपी सिंग बदना और वही चंडिगर दे administrative head ने नेक्स जी अगले news इंडिया justice report एक रिपोर्ट है जी इंडिया जस्टिस रिपोर्ट ए रिपोर्ट है जेड़ी हर साल टाटा ट्रस्ट द्वारा लॉंच किती जन्दी है इस साल एदा दो हजार बी खतम हों तो बाद second edition आया है ए रिपोर्ट की कर दिया है ए रिपोर्ट दस दिया कि पंजाब हरयाना या पूरे इंडिया जो अलग-अलग state में उनना states दे वीच जेड़े लोक रह रहे ने ठीक है ओ अब दे justice वास्ते ओ अब दे नियाय वास्ते अब दी राज्य सरकार्ते डपेंड कर दे ने तक केड़ी state government अब दे state दे वीच रहे ना ले लोक का नू सब तो बदिया जेड़ाय की justice दे पा रही है ओदे according ranking दिया गाल क्लियर होगी इंडिया जेस्टिस रिपोर्ट दा हे second edition है ए दित्ता जाम्दा है टाटा ट्रस्ट द्वारा अब दे विच्ट नंबर वान पोजीशन ते रहे महराष्ट्रा नंबर टू पोजीशन ते रहे तामिलाडू थार्ड ते रहे तेलगना ते नंबर फॉर्थ पोजीशन ते रह होगा according to India's justice report second edition Punjab gain which rank तब Punjab दा किन्वा रैंक रहा पंजाब दा छोथा रैंक रहा क्लिर है जी चले एक वरी रीड भी कर लाने है second edition of India justice report for delivering the justice to the people India's only ranking of state on delivery of justice to people announced लोका नू निया पंचानली पार्त दे निया रिपोर्ट दा दुज्जा संस्कन पार्त दी 21 ranking जो राज दे लोका नू निया दी अध्याई की भारे एलान किता आ गया है क्लिर सरल पाशा देविच गाइस कहना की चोंदा है कि टाटर ट्रस्टिक एडिशन लांच कर दा है जिन्हों इंडिया से जस्टिस रिपोर्ट किया जान दा है एदा 2nd edition है इस रिपोर्ट दे विच केडी स्टेट आप दे लोकान उस अब तो बदिया जस्टिस यानि की न्याय ड्रिवर कर दिया होदे एको इक रिपोर्ट है जड़ी इस तरी के दा सरवेखन कर दी है पहले नंबर ते कौन है महरास्ट्रा तामिलाडून 2nd position ते लंगना उन 3rd position 4th position is occupied by Punjab and 5th was Kerala clear होगी जी गल नेक्स्ट अगे एक कोशन भी इंपोर्टेंट है जी नेक्स्ट तुसी टायर कंपनी है सीट तुसी सुने होएगा सीट टायर कंपनी है काफी मिशूर है उड़े दूसी को पीसख सकते हुग ताबस सीट टायर कंपनी ने अब ऍपहला ओल वुमेंस सर्विस संथर ओपन किता है औल वुमेंस अपरेटर सर्विस सेंथर की होन्गा यानि कि ओदे विच जिने भी customers नू देखन वास्ते employees होनगे service देन वाले जिने भी employees होनगे उस center दे विच वो सारी दी सारी की होनगे women's होनगे एहे open किता गया C8 द्वारा बठिंडे दे विच important question है किस तरीके दा question बनुगा all women operated customer service center opened by the C8 in which district of Punjab देख्या जी C8 वलियों खोले गए all women operational ग्राक सेवा के अंदर पंजाब दे केडे जिले विच्च है ता जी ये केडे जिले विच्च है एग है जी बठिंडे दे विच ए भी गल्त उसे याद रखनी है next आगे बाद देख IPL यानि की इंडियन प्रेमियर लीग जिन्हों इंडियन पैसा लीग भी कह रिता जानता है इंडियन प्रेमियर लीग 2021 हुन चल रही है जी ठीक है IPL शुरू हों तो पहला ही जी पंजाब दी IPL दी टीम है जी रहा पुराना नाम सी Kings 11 Punjab उने अब दा नाम बदले है ते नाम बदल के इनना विच्चो केड़ा नाम रखिया है ते उन्हानने अपना नाम रखिया जी Punjab Kings यानि की B option पंजाब Kings Kings 11 पंजाब द्वारा अब दा नाम बदलिया गया जड़ी की IPL Indian Premier League यानि की Cricket दीक लीग हुंदी IPL दुनिया दी सब तो चर्ची ती या सब तो महंगी लीग है IPL ठीक है ओदे विच पंजाब दीक टीम है Kings 11 पंजाब आप मोस्ली ओकन मेरे बारे पता हूँ Kings 11 पंजाब ने अब दा नाम बदल के ओफिशली की नाम रखे है पंजाब Kings रखे है वेरी वेरी इंपोर्टन पंजाब Kings दे जड़े समय कैप्टन ने के ल राहूल बैंगलॉर दे रैना ले नहें इस समय जड़े Head Coach ने अनिल कुम्बले अब दे टाइम ते बहुत बढ़िया Spinner रहने लेक Spinner रहने क्लिर है जी ठीक है जी हुन एक्स्ट्रा गल्ला गाईज तुसी की याद रखनिया ने अग्गे बाद दिया इच कुछ कोश्चन ने जो मैं तो अडिवास्ते लेक्या है हुन हर साल जड़ा IPL होंदा है एक कोश्चन बहुत बार सारे पेपरच विरेंटली रपीट होंदा है वो कोश्चन की है कि जड़ा IPL 2021 है एक IPL दा किनमा अडीशन है तुसी मेनू दसना है ठीक है कि ये तेरमा एडीशन है या बारमा एडीशन है या पंदरमा एडीशन है या चोदमा एडीशन है यानि कि IPL 2021 जड़ा हुन चल रहे है एहे किनमी बार हो रहे है तेरमी बार हो रहे है बारमी बार हो रहे है पंदरमी बार हो रहे है ठीक है इक तक comment box दे विच तुसी यह दसने next question अगला question जड़ा तुसी खुद दसने IPL IPL 2000 B है जड़ा ओ इंडिया तो बहार होया सी due to corona करके ठीक है ओ कित्रे होया सी कि ओ यू यू एईच होया सी मुरक्कवच होया सी south frica चोया सी या qatar चोया सी यह भी तुसी दसने IPL 2000 B दी winning team केड़ी है 2002 B दी winning team केड़ी है यह भी तुसी दसने IPL 2000 B दा जड़ा final match सी ओ केड़े stadium चोया सी यह भी तुसी दसने मेरी गल क्लियर है ते केड़ी दो टिम मा विचकार होया सी यह भी दसने तिन कोशन तो नूँ देखे जारे हैं जे देखोंगे तो नूँ पता लगोगा कि हाँ इस तरिक के दा कोशन पेपर च मन्द है IPL 2021 दा जड़ा एडिशन होया एक इनमा एडिशन है next IPL 2000 भी कित्थे होया सी IPL 2000 भी केड़ी टीम ने जित्ते है क्लियर है ते IPL 2000 भी दा फाइनल मैच केड़े स्टेडियम चोई सी स्टेडियम दा नाम किया ते केड़ी दो टीम मा विचकार फाइनल मैच होया सी next अग्यवाद देखे पंजाब स्टेट गवर्मेंट ने लांच किता है हर गर पानी हर गर सफाई मिशन ठीक है जी पंजाब स्टेट गवर्मेंट द्वारा लांच किता गया हर कर पानी ते हर गर सफाई मिशन ठीक है जी इस मिशन दे विच्छे पंजाब गवर्मेंट कह रही है कि असी असी लोक का नू जड़ा पानी है 100% पोटेवल वाटर यानि की यानि की पाइप राही पानी दी सप्लाई दें दे विच्छा सी सख्षमा इस वास्ते ही मिशन चलाया गया है क्लीर है द्वारा देख लो पंजाब चीफ मिस्टर कैप्टन अमरिंदर सिंग है वर्चुली लॉंच हर्गर पानी हर्गर सफाई मिशन अस पार्ट अपर्मेंट्स कैंपेंग तो अंडर पर्सेंट पोटेवल पाइप वाटर सप्लाई इन अल रूरल हाउस होल्ड दा स्क पाशा देविचे की कह रहा है कि पंजाब दे कैप्टन मरिंदर सिंग जो सी हमने उना ने हर गर पानी हर गर सफाई जड़ा मिशन लॉंच किता है यह उन्ना दा कैम्पेन है जिदे विचो कह रहे हैं कि साधा गोल है 100% रूरल एरिया दे विच पाइप रही पोटेवल वा पार्तिया सरकार द्वारा सेंटर गवर्मेंट द्वारा थे तीस्रा एक बैंक है नाबड नेशनल बैंक फॉर अगरिकल्चर और रूरल डिवल्पमेंट थिक है प्लस स्टेड गवर्मेंट द्वारा यानि कि चार चिज्जा मिलके इस पूरे दे पूरी योजना नू वर्ल्ड बैंक दूसरा जल जीवन मिशन ऑफ गवर्मेंट ऑफ इंडिया तीसरा नाबड ते चोथा जी स्टेट बजट यानि की स्टेट गवर्मेंट इटसेल्फ उन हरगर पानी हरगर सफाई मिशन दे तहत पंजाब गवर्मेंट ने आप दा टेला सोलर बेजड वाटर सेट अप किततता है किडे जिले विच सेट आप कितता है ओंट कितता है जी जिलंदर दे विच ठीक है जी कोशन किया होगा पंजाब फैस्ट सोलर बेजड वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट अंडर्द वाडर्मेंट ствоफाई मिशन पंजाब पहली सूरजma अदारित जल किता गया है under the scheme हर गर पानी हर गर सफाई मिशन ये लॉच्च किता गया है किदे विच ज़लंदर दे विच ये पुछया जावे कि इंडिया दे विच पहला solar based water supply प्रोजेक्ट किथे लॉच्च किता गया सी ताहे लॉच्च किता गया सी जी अरुनाचल प्रदेश देविच पंजाब देविच पहली बार लॉच्च किता गया सी अरुनाचल प्रदेश देविच पंजाब देविच पहली बार लॉच्च किता गया सी अरुनाचल नेक्स्ट अगला जी विच स्टेट गवर्मेंट हैज लॉंच दा हर्गर पानी हर्गर सफाई मिशन ताही लॉंच किता गह जी उन्हीं आपपा डिस्कस किता है पंजाब गवर्मेंट द्वारा नेक्स्ट है जी इंडिया ज फर्स्ट एंप्यूट क्लिनिक लॉंच इन सर्च करो था एंप्यूट दा मतलब हुंदा है अपांग जर थोड़े श्रीर दा कोई हिस्सा सर्जरी करके काट दिता जावे या कट दिता जावे उन्हों एंप्यूट केंदे ने इस तरिके दा पहला क्लिनिक पूरे पार्थ दा लॉंच किता गया है चंडिगर दे विच चंडिगर दे विच किते लॉंच किता गया है बाए दा पीजी आई ठीक है जी पोस्ट ग्रेजुएट इंसिटूट ऑफ मेडिकल एजुकेशन एंड रिसर्च यानि की जून सी पीजी आई हॉस्पिटल बोल देया ता चंडिगर दे पीजी आई हॉस्पिटल द्वारा प पंजाब प्लस इंडिया दी जीके नूं मिक्स करके बनाया है कोशन किया है के अन्दा जी फॉर्मर गवर्नर रह चुके ने बिहार दे ते चार घंड दे तो इस तो इलावा इनने चीफ जस्टिस ऑफ पंजाब एंड हर्याना हाई कोड दे तोरते भी कम किता है ते इनना अगला कोशन भी है जी के उदी फॉर्मेट दे विची समझ आऊगा जज ऑफ पंजाब एंड हर्याना हाई कोड ठीक है जी पंजाब एंड हर्याना हाई कोड दे जज ने जिना नूं पर्मोट किता गया है याए कहलो जिना नूं पंजाब एंड हर्याना हाई कोड दे विच जज दे तोरते कम कर सी ते जजदी पोस्ट तो प्रमोड करके चीफ जस्टिस बनाया गया मनीपूर हाई कोट दा बाइदा प्रेजिडेंट आफ इंडिया उस परसंद नाम दसो जेडा पहला की पंजाब एन हर्याना हाई कोट दे जजदी तौरते कम करदा सी उन्हों प्रमोड करके पार्त दे र एंकटा संजे कुमार इनना नू जस्टिस पीवी संजे कुमार क्या जान दा जस्टिस पीवी संजे कुमार ठीक है जी मनीपूर हाई कोट दे चीफ जस्टिस मनन तो पहला एप पंजाब एन हर्याना हाई कोट दे विच एक जजदे तौरते कम करदे सी तेना नू अपॉइ सब्सक्राइब कि उस आर्टिकल दा नाम दसो जी दे तहत प्रेजिडेंट आफ इंडिया देश दा रास्टपती है गवर्नर ऑफ स्टेट दी अपॉइंटमेंट करते है केडे अनुछेद यानि की आर्टिकल दे तहत इंडियन कॉंस्टिटूशन दे आर्टिकल दे तहत दे आपिश दा रास्टपती गवर्न्मेंट स्टेट दे गवर्नर दी हिकति करताओ अन्डर दा विच आ। आजिकल दा प्रेजिडेंट ओफिंडिया आपऊइट्स दा गवर्नर आफ दा स्टेट लेज़ी यास रखेगे इस आ उनक्स्ट देख देया जीनेग्स भी है याज ह आप दे केडे जिले दे विच पहला Central Water Treatment Plant launch किता गया है पहली गलता हुरे Central दा मतलब किते भी यह नी भी किंदर सरकार द्वारा लाँच किता गया Central दा मतलब किया है आप फोटो देखो एप दो बिच कलिर होगा सेंटर दे विच अब बहुत वड़े वड़े टेंक बनाए गया है इनना टेंक दे विच की होंदा है Dirty Water गंदा पानी होंदा है इस पानी नू अलग-लग chemicals दे रही अलग-लग mechanical प्रिकिरिया मा दे दवारा इनू शुद किता जानदा है साफ किता जानदा है लग-पग इस wastewater दे विचो 30-40% पीन योग-पानी बाहर काट दिता जानदा है ते उनू पाइपस रही अलग-लग दिशामा दे विची अलग-लग पिंडा दे विच अलग-लग शहरा दे विच जित्ते भी इस्तमाल करना होंदा है उनू पेज दिता जा पंजाब दा फिस्त थेंटरल वाटर ट्रीटमेंट प्लान जी अलांच गिता गया कि दे जीले दे विच इलांच गया मुग दे विच खेर जी यालांच किता गया कि दे मुग दे विच नेक्स्त अगे Centralized Water Treatment Approach implies treating large amount of water at large rates in a central location and distributing that water via the networks of the pipeline channels and intermediate reservoir. This means that the water is in a central location of water in a central location and the pipeline channels and the intermediate water is in a different direction. Basically, in the center, there is a lot of tanks, a lot of water stores, a lot of water. अ्लएग अललग प्रुपाई मेरी कमिकल्स के यजदी द्वार menteuteी करके थीक है उतो sticks वह गडेया जाओगा तो फिर वनुन लग लग पाई भी या चैनल्स द्वारा लग लग दीशामLER भीचे डिस्ट्रिब्हूट कर एकी केंदर सरकार ने सेंटर गवर्मेंट ने permission grant किती है permission गिती है चार स्टेट्स नूँँ चार स्टेट्स नूँँ ताकि ओ additional 5000 5000 पांज चोनती क्रोड रॉड रपे नूं market दे भी चो बोरो कार सकन open market जे तुसी कदे फाइनास पड़े हो दे विचो OMO operation हो देने open market operation OMO दे through market दे विचो 5,000 चोंती करोड रपया additional borrow कार साग देने केंदर सरकार ने एहे permission चार स्टेटा नो दित्ती है क्यों दित्ती है पहला ता एह समझना जरूरी है केंदर सरकार कह रही है कि यसी आप permission उनना स्टेट्स नो दित दे जड़े माप दंड यानि की जड़े rules and regulation सेंटर गवर्मेंट द्वारा बनाए गैसी उननानू successfully आप दे स्टेट दे विच इंप्लिमेंट कर लेया या उननू अपना लेया ते इंप्लिमेंट करन तो बाद स्टेट गवर्मेंट एक टीचा रख्या सी भी जड़े चक साकते हो प्रमीशन असी दे मांगे ताहून एच चार स्टेट्स ने जिनना ने इस त्रीके दे माप दंड नू लाग्गू कर लेया है तेहून केडिया चार स्टेट्स ने जिनना नू एडिशनल 5,034 क्रोड रूपीज नू बोरो करन दी प्रमीशन मिल गिया ए ने जी असाम हरयाना हिमाचल प्रदेश एंड पंजाब ए याद रखियो यानि की असाम हरयाना थे हिमाचल प्रदेश ने रिसेंटली इस अफ डूइंग बिजनस दे माप दंड नू अब दी स्टेट दे विच इंप्लिमेंट करन तो बाद केंदर सरकार दे 5,04 क्रोड रूपे द टिचे नू एक्स्ट्रा हासिल करंदे विचे कामयाब रहे नेक्स्ट ठीक है जी हुने दे भी चोही पुदस्याग है की वाई सेंटर गवर्मेंट जेडिया ग्रांट दिस परमिशन तू दा स्टेट केंदर सरकार ने क्यों परमिशन दिती है ना नू केंदा जी दा फाइ अब कीजिए बल तू मोबिलाइज दा अढद psychologist रिसार्स बले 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 ठेक है जी यहां दे विच किक हा रहे है की यह जी फाइनानस अलचिया हो कह र्या है की S Dapartament दा नाम है Department of Expanditure ठेक है जी इन्हें कुछ निजन बना एसी किठे निजन बना ऐसी निजन ease of doing business reform ते उनना निजमा नो जेडी state आप दे अंदर लागू कर लोगी असी उननो एडिशनल पैसा मार्केट चो बोरो करन दी permission दे दांगे ता इनना चार राजिया ने केड़े चार राजिया ने असाम हर्याना हिमाचल प्रदेश ते पंजाब ने ओ रिफॉर्म आप दे अंदर लागू कर ले ने ठीक है जी इसलिए उनननो एक्स्टा परिशन दित्ती जा रही है चलिए आगे बढ़ते हैं ओके बजट पंजाब का शुरू करने से पहले आपको बजट के कुछ इतिहास की चीज़े पता होनी चाहिए हिस्टी से रिलेटिड बजट के बारे में कुछ पता होना चुरू है भारत का पहला बजट 18 फैबरी 1869 को आया था उस समय ये बजट पेश किया था एक ब्रिटिशर्स के द्वारा जेम्स विलसन के द्वारा तो पहला कोशन इंडिया के अंदर जो फस्ट बजट था वो किसने पेश किया जेम्स विलसन के द्वारा इसे प्रेजेंट किया गया था और 18 फैबरी 1869 को एक बात मेरी ध्यान से समझे प्यारे बच्चो कि जो बजट होता है वो दो तरिके का होता है एक बजट वो होता है जो स्टेट गवर्मेंट पेश करती है और एक बजट वो होता है जो केंदर सरकार यानि कि सेंटर गवर्मेंट के द्वारा पेश किया जाता है जो budget Center Government पेश करती है उसे हम लोग Union Budget बोलते हैं के अंदर सरकार के द्वारा पेश किएगे budget को Union Budget कहा जाता है जबकि राज्य सरकार के द्वारा पेश किए budget को State Budget कहा जाता है क्या कहा जाता है State Budget कहा जाता है दूसी चीज बजट नाम का शब्द भारत के सविधान के अंदर नहीं है There is no word used in Indian Constitution similar to budget बजट नाम के किसी भी शब्द का इस्तमाल भारत के सविधान के अंदर नहीं है अगर बजट को represent करना है तो उसके लिए शब्द इस्तमाल किया गया है Annual Financial Statement यह याद रखिए 1869 को clear budget दो तरीके का होता है पहला budget जो center government page करती है उसे union budget कहते है और जो budget state government page करती है उसे हम लोग state budget कहते है clear होगी बात budget नाम के शब्द का इस्तमाल भारत के constitution में नहीं है budget को लिखने के लिए भारते सविधान में एक शब्द इस्तमाल किया गया है जिसका नाम है annual financial statement तो इसका मतलब अगर हमने union budget को represent करना है तो हम लिखेंगे annual financial statement of union और अगर हमने state budget को present करना है तो हम लिखेंगे annual financial statement for the state union budget यानि की center government का जो budget है जिसे हम annual financial statement of union बोलते है वो भारते सविधान के article 112 में आती है और annual financial statement for the state जिसे हम लोग state budget बोलते है वो भारते सविधान के article 202 के अंदर आती है तो अगला question कि जो पंजाब का state budget है वो इंडियन constitution के किस article के तहट present किया गया है article 202 के तहट very very important next question भारत के अंदर पहला union budget जो था अजाद भारत का पहला union budget present किया था आरके शनमुकम शैटी ने 26 November 1947 को उस समय के ये भारत के finance minister थे ये बात याद रखे तो भारत में पहला budget किसने पेश किया James Wilson 18 February 1869 को अजाद भारत के अंदर पहला union budget किसने पेश किया आरके शनमुकम शैटी ने 1947 के अंदर annual financial statement for the union यानि की union budget जो है article 112 के अंदर आता है annual financial statement for the state यानि की article 202 के अंदर इसका explanation मिलता है अब आगे बढ़ते हैं ओके आगे बढ़ने से पहले आपको पता होना चाहिए पंजाब की विधान सभा के अंदर head of the authority यानि की presiding officer को उन है ठीक है इस समय पंजाब की विधान सभा के जो speaker है उनका नाम है राना कीपी सिंग और जो honorable deputy speaker है वो है अजैब सिंग पती इस समय पंजाब के cm है captain अवरिंदर सिंग और पंजाब के जो governor है उनका नाम है वीपी सिंग बदनौर ये राज्यस्ठान से आते हैं इस साल का जो पंजाब का budget है वो captain government का पांचवा यानि की आखरी budget है उसके बार क्योंकि 2022 के अंदर election होने वाले हैं तो आपको याद रखना है this is the fifth budget presented by the captain government and this is the last budget presented by the captain government उसके बाद 2022 के अंदर new election होंगे फिर से नया cm बनेगा फिर से budget परकीरिया शुरू होगी तो इस साल का जो budget है उसका जो total outlay है वो है 1,88,015 crore ठीक है around 1.68 lakh crore रुपे का total budget है इस वार पंजाब का ठीक है जी पहला question तो यही बनता है कि what is a total outlay of पंजाब 2021-2022 budget 1.68 lakh crore very important दूसरा नेक्स चीज़ आपको कहया रखनी है इस साल के budget ने चार शित्रों के उपर पंजाब के budget में चार शित्रों के उपर सबसे ज़्यादा focus किया गया एक focus किया गया agriculture यानि की खेती बारी के उपर health यानि की लोगों की सहत के उपर education यानि की शिक्षा के उपर और rural and urban infrastructure यानि की पेंडू ते शहरी खेते दे इंफ्रास्ट्रचर नों विकास कर नवास दे है चार चीज़ आदे होते हैं पंजाब दे budget ने पेश किता फोकस किता agriculture, health, education, rural and urban infrastructure ये main focus रहे इस साल के budget के उपर अब आई देखो मैंने पूरी जो उनकी budget की speech है पंजाब की विदान सवा की website से निकाली है एक एक अक्षर पड़ा है पांच गंटे पड़ने के बाद जो 15 से 20 सबसे important point है उन्हें यहाँ पर निकाला है उसे note करिएगा जारातर जो PPSC के paper है जैसे आने वाला कोई भी paper है मालीजी तसीलदार है या कभी cooperative bank का paper आएगा ठीक है cooperative inspector का आएगा उसके अंदर ये question बड़े अच्छे से पूछे जाते है या फिर आपके जो अभी और paper है पटवारी का paper हो सकता है उसमें भी इसका current fair का question पूछा जा सकत next आगे बढ़ती है पहली चीज क्या याद रखेंगे इस budget के अंदर जो सबसे पहली चीज याद रखनी है बुड़ापा pension old age pension नो सड़े 700 रुपे तो बदा के 1500 रुपे कर दिता गया है ये पहली चीज है दूसरी आशीरवाद scheme इसे कई जगे आपको शगुन scheme भी लिखा म आशीरवाद scheme कर दिया गया आशीरवाद scheme के तहट जो सरकार लड़कियों की शादी के लिए helping money यानि के एक तरीके से आशीरवाद के तौर पर money देती है वो 21,000 से बढ़ा कर 15,000 रुपे कर दिया गया है freedom fighter उनकी pension 75,000 रुपे से बढ़ा कर 9,400 रुपे कर दी गया है ठीक है 68,000 रुपे का है और आप याद रखेंगे चार चीजों पर फोकस करता है agriculture, health, education, rural and urban infrastructure ओके old age pension 7,500 रुपे से बढ़ा कर 15,000 रुपे हुई है 21,000 से बढ़ा कर अकोंजा हजार आशीरवाद scheme के तहट लड़कियों की शादी के लिए helping money दिया जाएगा freedom fighter की pension 75,000 रुपे से ब next चीज आपने क्या याद रखनी है जैसे कि आपको पता है कि agriculture बिल का जो है बहुत ज़्यादा विरोध चल रहा है ठीक है तो हमारी पंजाब गौर्मेंट ने किसानों के उपर main focus किया है गौर्मेंट का कहना है कि वो लगबग 1186 यानि कि लगबग 1186 करोड रुपे का जो किसानों का लोन है उसे wave off करेगी wave off एक तरीके से उसे खतम करेगी और जिससे लगबग 113,000 किसानों को इसका फाइदा पहुंचेगा क्या समझाया मैंने कि हमारी गौर्मेंट का कहना है कि वो लगबग 1186 करोड रुपे का जो फार्मर्स का लोन है उसे wave off करेगी एक तरीके से रद करेगी और लगबग 113,000 किसानों को डारेक्टी इसका फाइदा होगा और इसके सेकिंड फेस में इस स्कीम के सेकिंड फेस के अंदर यानि कि दुज्जे चनंदे विच पांसो चब्भी करोड रुपे दा जड़ा लोन है किसाना दा wave off किता जाओगा एवाले किसान केड़े होंगे जिरें लैंडलेस फार्मर ने यानि कि ओ किसान जिनना को ले अबदी जमीन नहीं है कि ओ किसे तो जमीन कराए ते लाएके ठेके ते लाएके खेटी कर देने उनना लैंडलेस फार्मर दा पांसो चब्भी करोड रुपे दा लोन वेव ओफ किता जाओगा सेकिंड फेस देविच एमाई क्लेर और नॉट एमाई क्लेर और नॉट ठीक है जी आगे बढ़ते हैं दो नए मेडिकल कॉलेजिस खोले जाएंगे मेडिकल कॉलेज एंड होस्पिटल खोले जाएंगे एक होगा कपूर्थला के अंदर और एक खोला जाएगा होशारपूर के अंदर टोटल इनके उपर जो है साधे 600 क्रोड रुपे का बजट रखा गया है दो नए medical college and hospitals announce किये गए है वन इन कपूर्थला, सेकिन वानी जोशारपूर around 650, साधे 600 क्रोड रुपे के आगे बढ़ते हैं Next जो women's हैं, उनकी यात्रा को public transport जितनी भी government की public transport है, state government की जो buses हैं, उसमें completely free of cost कर दिया गया है क्योंकि ये budget जो है women's day वाले दिन आया था तो बहुत सारी ऐसी budget में चीजे लेके आए गई जो women's के लिए women's empowerment के लिए, महिला शक्ति करन के लिए जरूरी थी clear, तो women's का travel free कर दिया गया है all government buses के अंदर, public transport के अंदर ये भी announcement करी, पंजाब के finance minister मनपरित बादल ने दूसरा, जितने भी हमारे students हैं, जो study कर रहे हैं college जाने वाले, government colleges के अंदर उनका एक i-card बनता है, उके, उनका एक क्या बनता है i-card जिसे ये पता चलता है, कि बच्चा किस college का है तो जितने भी students हैं, government colleges के अंदर उनको allow किया जाएगा, कि वो free travel कर सकते है government के द्वारा चलने वाली buses के यानि कि public transport के अंदर, जो state government के अंदर है उसमें government college जाने वाले बच्चों के लिए free of cost travel होगा 100 crore रखा गया है, ये आज की इस वीडियो का सबसे बड़ा question है, super important question 100 crore रपे का budget रखा गया है एक museum बनाया जाओगा, जिनों सी अजायब का कहने है, कि दे, बाबा साहिब अंबेटकर, डॉक्टर बी आर अंबेटकर के नाम के उपर, उनके history के उपर, उनको शर्दानजली के तौर पर ग्यान देने के लिए बच्चों को, उनके उपर 100 crore रपे का एक museum बनाया जाएगा कपूर सला के अंदर, very important question, याद रहे, बाबा साह भीमराओं बेटकर, जिने father of Indian constitution भी कहा जाता है, ये अजाद भारत के पहले कानून मंत्री यानि की law minister थे ये बात भी आपको याद रख रही है, next ये scheme सबसे बड़िया scheme है, again सबसे important question है, इस वीडियो का एक नई umbrella program चलाया गया है, umbrella program का मतलब क्या है, वही ध्यान से समझ ना इस अब्रेला program होता क्या है देखे, umbrella program क्या है, जैसे agriculture है क्या agriculture का मतलब सिर्फ फसले भीजना और काटना है, agriculture के साथ बहुत सारे और उद्योग जुड़े हुए है जैसे मचली पालन उद्योग, जिसको fish industry बोलते है, poultry farming मुर्गी पालन उद्योग, ठीक है जुड़ी हुई, complete agriculture से जुड़ी हुई एक scheme चलाई जाएगी जितने भी sector है, जो agriculture से जुड़े हुए है, उन सब के उपर focus किया जाएगा एक नई scheme चलाई जाएगी जिसका नाम होगा K3P यानि की कामयाब किसान खुशाल पंजाब K3P, इसकी एक अब्रिवेशन ही डारेक्टली पेपर में बनती है कि रिसेंटली पंजाब गौर्मेंट ने agriculture के light sectors के लिए एक umbrella प्रोग्राम चलाया है, जिसका नाम है कामयाब किसान, खुशाल पंजाब इसके लिए गौर्मेंट ने अलग से 3780 करोड रुपे का बजट रखा है अगले तीन सालों के लिए यानि कि गौर्मेंट इस स्कीम के तहत 3780 करोड रुपे खर्च करेगी एगरी कल्चर और उसके allied sector को मजबूती देने के लिए अगले तीन सालों में और अगर पुछे सिर्फ 2021 का यानि कि इस साल का जो बजट है इस स्कीम का वो है 1140 करोड रुपे वेरी वेरी इंपोर्टेंट एक सेंटर ओफ एक्सिलेंसी खोला जाएगा एक्सिलेंस क्या मतलब होता है modern technology, best technology ठीक है एक सेंटर ओफ modern technology खोला जाएगा जो vegetables के उपर research करेगा vegetables के उपर study करेगा और ये खोला जाएगा एर्दा विलेज गोबिंदगर जो कि डिस्टिक फाजिलका के अंदर है और इसका जो total cost होगा वो होगा 10 करोड रुपे very very important फिर से सुनियेगा एक सेंटर ओफ एक्सिलेंसी ओपन किया जाएगा एक्सिलेंसी का मतलब होता है highest technology super technology modern technology जो vegetables के उपर research करेगा किस तरीके से vegetables को बहतर बनाया जा सकता है और ये विलेज गोबिंदगर में ओपन होगा जो कि डिस्टिक फाजिलका में है इसका जो total cost होगा होगा 10 करोड रुपे next एक post graduate institute खोला जाएगा जो कि related होगा hoty culture hoty culture क्या होता है study of flower plus study of fruit ठीक है मैंने 3 गंटे की पटवारी के लिए agriculture की वीडियो डाली थी उसमें ये detail में समझाया है description में लिंक दे दूँगा अकर देखना चाहो तो वो देख सकते हो post graduate institute of hoty culture hoty culture मतलब flower ते fruit दी study नूँ कहन दे ने hoty culture research institute open किता जाओगा किते amri sir amri sir am i clear तो recently पंजाब गौर्मेंट ने post graduate institute of hoty culture कहा खोलने के बारे में सोचा है तो भाई जी ये सोचा है कहाँ पर amri sir के अंदर next पंजाब शुगर के पंजाब शुगर के रिसर्च development institute यानि कि पंजाब गौर्मेंट एक institute खोलेगी शुगर के यानि कि जो गन्ने के उपर research करेगी और ये खोला जाएगा कलान और गुर्दासपूर के अंदर कलान और डिस्टिक गुर्दासपूर के अंदर एक new scheme चलाई जाएगी for the monitoring of water quality for the arsenic affected village अब मेरी बात द्यान से समझो arsenic होता क्या है arsenic एक तरीके का compound है ठीक है एक तरीके का metallic compound है जो water के अंदर मिलके water को poison बना देता है जहर दे करीब ना दिन्द है ता एक scheme चलाई जाओगी जड़ी पंजाब दे अलग अलग पिंडा दे उत्ते monitoring करूगी नजर रखूगी कि केड़े पिंड दी quality दे विच water quality दे विच arsenic आ गया arsenic compound पाया गया clear सब तो ज़्यादा arsenic compound ना अफेक्टड जड़े village ने ओ मिल देने असाम दे विच ते दुझे नंबर ते मिल देने west bengal दे विच फिर ना मान दा है 4 खंड दा clear ते हुन ए arsenic compound है pollution बद दा जा रहे है तर्ती दे नीचे पानी कट दा जा रहे है ठीक है company दा होर बरसे रीची जड़ा जड़ा polluted गंदा पानी है पर तीच निचे जा रहे है जिस करके पानी खराब हो रहे है उदा एक कारना है आरसेनिक दा पानी दे विच पैदा होना clear दो नए टेक्निकल कॉलेज ओपन के जाएंगे दो नए टेक्निकल कॉलेज को convert किया जाएगा युनिवर्स्टी के अंदर इनोवेशन का मतलब होता है something new जिदा कुछ नमा सोच सके एग्रिकल्चर मार्केटिंग इनोवेशन research and intelligence center खोला जाएगा मोहाली के अंदर अब मार्केटिंग का मतलब क्या होता है promotion करना यानि कि ऐसा नया center खोला जाएगा जो नए नए तरीके सोचेगा research करेगा कि एग्रिकल्चर जो पंजाब के product है उन्हें किस तरीके से market के अंदर marketing करके promote करके बेचा जा सके और ये center होगा मोहाली के अंदर जिसे अजीत गड़ भी बोलते है बाई जी am I clear or not next आगे बढ़ते है यहाँ पर बात करीगी है वाइरोलोजी की वाइरोलोजी एक study होती है जैसे zoology होती है वैसे dermatology होती है वैसे वाइरोलोजी होती है study of virus known as study of virus नो वाइरोलोजी कहने वाइरोलोजी दे एक center खोले जाओगा जी में हुन covid-19 है coronavirus ठीक है कि पाई अगे भी इन future दे विचे जे कोई virus आजे उन्हों की में tackle कितना जा सकता है वो दी study वास्ते एक center खोले जाओगा वाइरोलोजी center जेड़ा की open होगा government medical college अमरिसर दे अंदर देखे government medical college अमरिसर अल्रीडी है इस medical college दे अंदर एक लग तो एक building बनाई जाओगी जी डाग में मकसद वाइरोलोजी यानि की virus नो study करना रास्ते होगा clear इस तो इलाबा एक रास्टिय national institute of वाइरोलोजी ओपन किता जाओगा मोहली ते अनल देखो एदे नाम द्यग्य की लगया है national institute यानि की मोहली के अंदर next अब कुछ बातें कि पंजाब के अंदर पंजाब बजट के अंदर पंजाबी पाशा नो लेके मा बोली नो लेके ते पंजाब दे कल्चर नो लेके प्रमोशन वास्ते की किता जा रहे है number one पंजाब साहित रतन अवाड होता है यह annual award होता है पंजाब साहित रतन अवाड जो पंजाबी पाशा चली खनाले लेके कानू दिता जानता है पंजाब साहित रतन अवाड दे विच पहला जड़ी इनाम राशी सी 10 लग सी उन 10 लग तो बदा के किने रपे कर दिती गी है बी लग रपे कर दिती गी है एक होर अवाड है जड़ा पंजाबी मा बोली पंजाबी लिट्रेचर चलीपता जानता है नोन अज शिरोमनी अवाड शिरोमनी अवाड एदे विच पहला इनाम राशी राइटर्स नूँ पंज लग सी उन पंज लग तो बदा के भाई जी दस लग रुपे कर दिती गई है एम आई क्लियर ठीक है जी ये नॉर्मली उनना सारे राइटर्स नूँ पोईट्स नूँ मुजीशियन्स नूँ या जर्नलिस्ट नूँ रित्ता जानता है जेड़े डारेक्टली इंडारेक्टली पंजाबी लेंगोईस देनाल जुड़े होई नेक्स्ट कुछ और बाते एक हजार चोंसट करोड रुपे का बजट रखा गया गुर्नानक देव उनिवस्टी ये 1969 के अंदर बनी थी अमरी सर में है पंजाबी उनिवस्टी पटे आला पंजाब एग्रिकल्चर उनिवस्टी लुद्याना 1962 में बनी थी राजीब गांदी नैशनल लौ उनिवस्टी पटे आला इन सारी उनिवस्टी के अप ग्रेडिशन के लिए इनके कामकाज को सही से चलाने के लिए 1064 क्रोर रुपे का भजट रखा गया है पंजाबी युनिवस्टी पटयाला दे उत्ते भाँ सारा कर्ज है नब्बे क्रोर रुपेया separate दिदता गया पंजाबी युनिवस्टी पटयाला नो उधे debit नो कटा अनवास दे उदे उत्ते जड़ा खर्चा या काट आए उन्हों खतम करने वास्ति है। सत्त नए, सैवन नए होस्टल्स खोले जाएंगे, स्पैशली वर्किंग वुमेंस के लिए, यानि कि जो काम करने वाली महिलाएं हैं, उनको रात में आने जाने की रहने की दिक्कत ना हो, साथ नए होस्टल्स खोले जाएंगे, ये खोले जाएंगे जिलंदर, लुद्याना, पट्याला, महाली, मानसा, एंड बठिंडा के अंदर, 1513 क्रोड रुपे का बजट परपोस्ड किया गया है, पाबर सबसीडी दी गई है, डोमेस्टिक कंज्यूमर्स को, डोमेस्टिक मतलब करे लूपबोगता, करे लूपबोगता, त्याद जेडे पंजाब दे करे लूपबोगता ने, उनना नू 1513 क्रोड रुपे दी बिजली दे विच सबसीडी दित्ती गई है, क्लियर है, यानि कि त्रिके दी छूट दित्ती गी है, शोला सो क्रोड रुपे दा बजट रख्या गया है, पंजाब दे विच स्मार्ट सीटी मिशन दे तहब, सेंटर गॉपब्मेंट ने एक मिशन चलाया है, जिनू स्मार्ट सीटी मिशन कहनने है, जिदे तहद पूरे इंडिया दे विच सो सीटी जनू स्मार्ट सीटी बनाना है, पंजाब दे विच भी होदे कुछ शेहर ने, जिदे स्मार्ट सीटी दे लिस्ट चाहन देने, यूनियन गवर्मेंट दे, केंदर सरकार दे, उधे वास्ते सोला सो क्रोड रुपिदा बजट रखे आगे, आज का जो पहला निउस है, वो है रिपब्लिक बे से जुड़ा हुआ, जैसे कि आपको पता है कि 26 जनुवरी को हम लोग अपना रिपब्लिक बे, यानि कि गंतंतर दिवस सेलिब्रेट करते हैं, और गंतंतर दिवस के समय पर राजपत पर ये प्रेड होती है, उस प्रेड में अलग-अलग स्टेट की, यूनिन टेरिटरीज की, अलग-अलग डिपार्टमेंट की अपनी परसनल टैबू निकाली जाती है, टैबू का मतलब क्या होता है, तो इसमें पनजाब की भी कोई ना कोई टैबू होगी, तो पनजाब ने रिपाब्लिक दे 2021, 26 जनवरी 2021 को जो रिपाब्लिक दे हुई 2020 के अंदर, उसमें अपनी जो टैबू निकाली, उसकी जो थीम थी, वो याद रखनी है, इसमें हमने टैबू के अंदर प्रदर्शित किया शिरी गुरु तेक बहादर जी का 400 वह बर्थ अनिवर्सरी तो कोशन क्या एगा पंजाब टैबू रिपब्लिक डेव 2021 की थीम क्या थी तो इसमें शिरी गुरु तेक बहादर जी के 400 वह बर्थ अनिवर्सरी को प्रदर्शि स्मय को प्रदरषित किया ओर 2020 की रिपब्लिक से अंदर पांसो प्षेली ब700 अणिवर्शी को प्रदरषित किया गया अगे buyer नेक्स कोशन में में उच्छा गया कि थाल ही में हमारे देश के परधान मंतरी शीरी नरेंदर मोरदी जी ने लाला-लाज-पत्राए को उनकी बर्थ-अनिवर्सरी यानि कि उनकी जंती के ऊपर जो है याद किया है नमन किया है जैसा कि आप जानते हैं कि लाला-लाज-पत्राए एक बहुत-बड़े freedom fighter हुए है और इनका जो relation था पंजाब की धर्ती से था तो आपको ये बताना है कि इन चार option में से किस date को लाला लाजपतराई की बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाती है तो याद रखेगा 28 जन्वरी को 28 जन्वरी को इनका जनम जो था 28 जन्वरी 1865 में फिरोजपु डिस्टी के अंदर एक विलेज है जिसका नाम है तुडीके तुडीके अंदर हुआ very very important तो लाला लाजपतराई की बर्थ एनिवर्सरी कम मना जाती है इनका जनम फिरोजपु डिस्टी के अंदर हुआ यह एक बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर थे पंजाब की धरती से पैदा हुए extremist गरम दल के साथ यह जुड़े हुए थे अगर आपने इतियास पड़ा हो तो कॉंग्रस की दो शकाएं हुई है एक में नरम दल और एक में गरम दल थे तो यह गरम दल के नेटा थे कुछ है और एक्स्ट्रा बाते जो लालालाज पत्राय के बारे में आपको याद रखनी है कुछ important event जो उनकी जिंदकी से जुड़े हुए है जैसे कि इन्होंने Indian Home Rule League of America का उद्गाटन किया 1917 के अंदर यानि कि इन्होंन इंडियन Home Rule League of America बनाई न्यू यॉर्क में 1917 के अंदर देखे इंडियन Home Rule League के तीन अंसवर आते हैं बाल गंगादर तिलक भी इंडियन Home Rule League से जुड़े हुए थे एनी बेसंट भी Home Rule League से जुड़ी हुई थी यहाँ पर बात करी गी है वो इंडियन Home Rule League जो अमेरिका में बना गी 1917 के अंदर बनाएगी वो लाला लाज पत्राय के दवरा बनाए गई थी तो इंडियन Home Rule League of America इन न्यू यॉर्क उनी सुस्तारा किस ने बनाई लाला लाज पत्राय ने लेर होगी बात के नहीं अगर नॉर्मल इंडियन Home Rule League या इंडियन Home Rule Movement पूछते तो एनी बेसंट औ पंजाब नेशनल बैंक पंजाब नेशनल बैंक ठीक है आज भारत का एक बहुत बड़ा बैंक है पी एनवी बैंक बोलते हैं हम लोग उसको स्थापना करने में भी इन्होंने बहुत बड़ा रोल जो है प्ले किया 1905 में पार्टीशन और बेंगॉल बंगाल दी वंड होई पंजाब नेशनल बैंक को बनाने में भी इनका बहुत बड़ा रोल था पहले पी एनवी जो बैंक था लाहौर के अंदर ओपन हुआ था पहला पी एनवी बैंक जो था लाहौर के अंदर ओपन हुआ था याद रखीगा सब्देशी मुव्मेंट को चलाने में भी इनका बहुत बड़ा रोल था इनको आई एंसी इंडियन नेशनल कॉंग्रस यान अंदर प्रेजिडेंट भी चुना गया तो लाला लाज पत्राए की बर्थ अनिवर्सरी होती है 28 जनवरी को इनका जनम 28 जनवरी 1865 के अंदर फिरोज पुडिस्टिक में हुआ और इनके जिन्दकी की जुड़ी हुई चार में गटना है एक इन्डियो इन्होंने इंडियन होम रू लीग ऑफ अमेरिका इन न्यू यॉर्क के अंदर 1917 में स्थापना करी पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना करी सवदेशी मूवमेंट की स्थापना करी और यह आई एन्सी के प्रेजिडेंट चुने गए कलगत्ता सेशन के अंदर 1920 के अंदर नेक्स कोश्चन ले भारत के अंदर जो हैं हर साल कंड़क्ट करी जाती है इसमें 17 साल से कम अंडर 17 और 21 स्तारा साल से कम और 21 साल से कम के जो स्टुडेंट्स होते हैं या जो इith discrete में ने रहेúa今 किह लू आज स्थाँन कि यह प्रे exclus करते हैं अंडर 17 और अंडर 21 इस गेम्स के अंदर जीतने वाले जितने भी स्पोर्स प्लेयर होते हैं उन्हें एनुली पांच लाख रुपए की एक तरीके से स्कॉलर्शिप दी जाती है नेक्स्ट एट इयर्स के लिए यानि कि अगले आच सालों के लिए हर साल उन्हें पांच लाख रुपए की स्कॉलर्शिप दी जाएगी ताकि वो अपने आपको नेशनल और इंटरनेशनल लेवल के लिए प्रिपेर कर सके अब इसमें पंजाब की न्यूस क्या है हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स के अंदर चार यानि की फोर जो मार्शल आर्स हैं भारत के अलग अलग राजियों के चार जो मार्शल आर्स हैं और ये चारों मार्शल आर्स भारत की दर्ती से पैदा हुए हैं उनको खेलो इंडिया यूथ गेम्स के अंदर एड किया गया है पहली बार मेरी बात ध्यान से समझेगा, चार भारत के स्वे निर्मित मार्षल आर्स है, और इन्हें हे servile οι इंडिया यूथ गेम्स के अंदर एड़ किया गया है, इसमें से एक मार्षल आर्स है कलरी पट्टू, कलरी पट्टू जो की केरला का मार्शल आर्स है दूसरा है मलखंब जो की सेंटरल इंडिया यानि की मद्या भारत में होता है खासकर मद्या प्रदेश के अंदर और एक है गतका जो पंजाब का मार्शल आर्स है याद रखिए गतका जो की पंजाब का मार्शल आर्स है और एक martial arts है थंगता थंगता ये मनिपूर का martial arts है तो कोशन क्या एगा हाल ही में खेलो इंडिया youth games के अंदर पंजाब के किस martial arts को पहली बार add किया गया है तो वो है पंजाब का गत्का very very important यहाँ पर आप अपनी picture के अंदर देख सकते हैं इसे बोलते हैं गत्का clear होगी बात के नहीं होगी आपको मुझे comment box में बताना है कि खेलो इंडिया youth games 2021 खेलो इंडिया youth games 2021 का venue क्या है location क्या है यह कहां पर हुई है ठीक है जी next आगे अगला कोशन है जी इस कोशन में पूछा गया सूपर important double star लगा लिजे recently निमन लिक्त में से कौन सा ऐसा event है जिसने अपने century यानि की सो साल hundred years complete किये है 20 फरबरी 2021 को निमन लिक्त में से ऐसा कौन सा event घटना या तारीक है जिसने 20 फरबरी 2021 को अपने 100 साल पूरे किये है ठीक है तो वो घटना है शिरी ननकाना साहिब मैसकेरस या जिसे हम लोग साक्का ननकाना साहिब भी बोलते हैं साक्का ननकाना साहिब हुआ था याद रखेगा 20 फरबरी 2021 को देखे आजकल जो ननकाना साहिब है मौडरन डे पाकिस्तान के अंदर है यह गटना थी किया या ननकाना साहिब मैसकेरस या ननकाना साहिब कतलयाम था गया इसके अंदर लगबग दोसों के करीब जो सिख कम्यूटी के लोग थे उनका कतल किया गया उन्हें किल किया गया ठीक है किल किया किसने उस समय आपको पता होगा महंत जो थे गुर्दवारा चलाया करते थे महंतों के द्वारा गुर्दवारा कंट्रोल किया जाता था तो ए जिसकी याद में हर साल हम लोग 20 फरवरी को साक्का ननकाना सहीब मनाते हैं तो अब आपको ये कोशन कैसे आएगा कि recently निमल लिखत्वे से किस इवेंट ने अपने 20 फरवरी को 20 फरवरी 2021 को अपने 100 साल पूरे की हैं तो वो है साक्का ननकाना सहीब या श्री ननकाना सहीब म यह वो जगह है जहां पर गुरु नानक देव जी का जनम हुआ था और यह modern day पाकिस्तान के अंदर है महंत नरायन दास इसका main culprit यानि की दोशी था यह भी आपको याद रखना है नेक्स्ट है गुर्द्वारा reform movement आपको यह पता होना चाहिए कि गुर्द्वारा reform movement जो थी around 1920 के अंदर चली थी गुरु का बाग मोर्चा यह लगबग 1922 के अंदर चला था जैतो का मोर्चा जैतो का मोर्चा यह around 1923 के अंदर चला था यह सारी घटनाओं के ये पंजाब के पेपरों में पूछे जाते हैं तो कोशन क्या है फिर से दोरा लेते हैं श्री नंकाना साहिब के साक्के को मैसकेरस को 20 फरबरी 2021 को 100 साल पूरे हुए हैं गुर्द्वारा reform movement 1920 में चली थी गुरु का बाग मोर्चा 1922 में चला था जैतो का मोर्चा 1923 में चला था तो इस कोशन का अंसर राइट अंसर रहेग है इसको समझीएगा जरा इस कोशन में पूछा गया है कि ministry of जल शक्ती ministry of जल शक्ती ने phase 4 यानि की अपने चोथे चरण के अंदर उसने एक स्कीम चला रखी है that is your स्वच टूरिस्ट डेस्टिनेशन आइकॉनिक प्लेस देखे जरा ध्यान से समझीएगा ministry of जल शक्ती ने अलग अलग जो आइकॉनिक प्लेसीज हैं जिनको वो सवच्छ बना सकती है जिनको वो सावसुत्रा बना सकती है आइकॉनिक प्लेस बना सकती है ताकि वहां पर ज्यादा से ज्यादा टूरिस्ट आ सके और हार ही में जल शक्ती ministry ने इसका phase 4 लांच किया है यानि कि चोथा चनल लांच किता है इस चोथे चरंदे विच चंडिगर्दी एक जगा नू आइकॉनिक प्लेस बना अंधी गल किती गी है कोशन पुच्छा गया है कि मिस्क्री अब जल शक्ती द्वारा अंडर दा phase 4 स्वच आइकॉनिक प्लेस बना आन वास्ते चंडिगर्दी केडी जग क्लियर है मुनिस्ट्री अफ जल शक्ती ने phase 4 दे अंदर टोटल इंडिया दे विच्चो बारा साइट्स नू चुनिया है जिननू हो स्वच्छ टूरिस्ट डेस्टिनेशन यानि की साफ सुत्रा अथीती देवोबवा प्लेस बनाएगी ताकि उनको आइकॉनिक प्लेस बन राजस्थान में है जैसलमेर फोर्ट राजस्थान में है रामदेवरा जैसलमेर राजस्थान के अंदर है गोलकुंड़ा फोर्ट हैद्राबाद तेलगाना के अंदर है कुनार्क संटेंपल जिसे हम ब्लैक पैगोडा भी बोलते हैं कुला कुनार्क संटेंपल जिसे हम लो आगरे का किला यूपी के अंदर है कली घाट टेंपल ये वेस्ट बिंगॉल के अंदर है इन बारा जगाओं को मिनिस्ट्री ऑफ जल्शक्ती के दवारा चुना गया है चोथे चरन के अंदर फेस फोर के अंदर ताकि इनको स्वच बनाया जा सके आइकॉनिक प्लेस बनाया ज स्चीम देखें एक देश एक राशन कारट ये राशन कार्ट गोर्न्मेंट के द्वारा चलाएगी राशन के स्कीम है पहले तो enrich को होती क्या हं हमारे जो माईग्रेंट WORKERS हैं रेबरेवाले हैं जो नाउग्जाम की तिलाश में पन्जाब कर जाते है ग्जांपल के राशन कार का फाइदा नहीं पहुंचता था क्योंकि वो राशन कार तो सिरु बिहार में चले गा लेकिन उसके बार के अंपर सरकार में एक S movimento चलाई लगी वन नेशन वन राशन कार इसके तहट अगर कोई migrant labor वाला जिसका राशन कार बिहार का बना हुआ है अगर वो पंजाब में भी चला जाता है तो वो पंजाब के अंदर भी उस राशन कार को दिखा कर अपना सस्ता अनाज या जो भी उसके फाइदें वो ले सकता है और पंजाब भारत का 13 यानि की 13 ऐसा स्टेट बना है जिसने वन रेशन वन नेशन वन राशन कार सिस्टम को अपने यहां पर लागू किया है तो कोशन क्या है कि पंजाब किनमी स्टेट बने है जिने अब दे अंदर वन नेशन इक देश एक राशन कार सिस्टम नो लागू किता है तब पंजाब तेरमी important मैं कहूंगा कि आपको इसको double star mark कर लेना चाहिए यह है सहित्य Academy Award 2020 के उपर सबसे पहले आपको याद रखना है कि भारत के अंदर literature के लिए सहित्य के लिए जो सबसे बड़ा first number पे जो award दिया जाता है उस award को बोलते हैं ग्यानपीठ अवार्ड कुनसा award ग्यानपीठ अवार्ड और second number पे भारत में जो literature के लिए सहित्य के लिए सबसे बड़ा वार्ड है वो है सहित्य अकेडमी अवार्ड सहित्य अकेडमी अवार्ड जो है भारत में लगबग 24 भाषाओं में दिया जाता है 24 languages के अंदर दिया जाता है याद रखे यह 24 languages कों सी है 22 languages तो यह वो है जो भारती सविधान के आठवे शडियूल के अंदर जिनका जिकर मिलता है अगर आप इंडियन पॉलिटी पढ़ते हैं तो आपको पता होगा कि हमारे सविधान के अंदर 12 schedules है उन 12 schedule में से आठवे schedule के अंदर 22 अधिकरित ओफिशल language का जो है जिकर किया गया है प्लस एक भाषा है राज्यस्थानी प्लस एक भाषा है English बाइस भाषा है वह हो गई दो भाषा है यह होगी तो इन 24 भाषाओं को मिला कर इन 24 भाषाओं में सहित्य अकेडमी अवोर्ड जो है दिया जाता है यह जो है 1954 से लगबग शुरू हुआ है स्टार्ट हुआ है 1954 से तो इस कोश्चन में पूछा गया है कि 2020 का जो सहित्य अकेडमी अवोर्ड है वह पंजाबी लेंग किसे दिया गया है तो याद रखेगा 2020 का जो सहित्य अकेडमी अवोर्ड है इन पंजाबी लेंग्वेज वह दिया गया है गुर्देव सिंग रुपाना को उनका नाम है गुर्देव सिंग रुपाना वेरी वेरी इंपोर्टेट सहित्य अकेडमी अवोर्ड 2020 इन पंजाब यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है गुर्देव सिंग रुपाना जी और इनकी कहानियों की किताब है आमखास तो कोशन कुछ इस तरीके से भी पूछा जा सकता है सहित्य अकेडमी अबॉर्ड दो हजार बीज पंजाबी भाशा में गुर्देव सिंग रुपाना की कौन सी चौट स्टोरिस की किताब के लिए दिया है तो यह दिया गया है आमखास किताब के लिए कुछ और की विनर्ज यानि की कुछ और इंपॉर्टन पर्सन जीने सहित्य अकेडमी अबॉर्ड दिया गया अलगलग श्रेनियों में अलगलग भाशाओं के लिए वो भी जरा नाम आता है M. Virappa Moli M. Virappa Moli जी जो है former Chief Mr. रह चुके हैं करनाटका के Congress Party से सबंदी थे इन्होंने poetry की एक बुक लिखी बुक का नाम है शिरी बहोबली अहिमसा दिग्विजम यह लिखी करनाट भाषा में नेक्स्ट है अरुंदीती सुबर्मन्यम जानी मानी रैटर हैं अरुंदीती सुबर्मन्यम इन्होंने English भाषा के लिए इनको Award दिया गया और English भाषा में इन्होंने जो traveler when God is a traveler उसके बार नाम आता है अनामिका अनामिका जी को हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकेडमी अबॉड दिया गया और इनकी रचना का नाम है तोकरी में दिघंत तेरी गाथा तोकरी में दिघंत तेरी गाथा ये 2014 में लिखी थी इनोंने ठीक है जी नेक्स्ट है मनी शंकर मुखोपाद्य इन्हें बंगाली भाषा के लिए साहित्य अकेडमी अवाड दिया गया है और इनकी रचना का नाम है एकाएक एकशी एकाएक एकशी क्लियर है जी तो ये कुछ इंपोर्टेंट लोग हैं जिने इस साल अवाड दिया गया है याद रख पंजाबी भाषा के लिए किसे दिया गया एक तो ये आपको कोशन मुझे बताना है कमेंड बॉक्स में लिखकर और दूसरा 2019 के लिए साहित्य अकेडमी अवाड पंजाबी भाषा में किसे दिया गया और उनकी रचना का नाम क्या था क्या है दो कोशन जो आप मुझे कमें Academy Award जो है किसे दिया गया और उसकी किस रचना के लिए दिया गया 2020 के लिए मैं आपको बता चुका हूँ वो दिया गया गुर्देव सिंग रुपाना जी को next आगे बढ़ते हैं अगली जो न्यूज है गाईस वो भी हमारी जो है अवार के उपर है हाल ही में 67th National Film Award यानि कि 67th रास्ट्य फिलम पुरुसकार दिये गए हैं पहले तो यह याद रखे कि यह जो 67th National Film Award है 2019 2019 के जनवरी से लेकर मार्च 2020 तक जितनी भी भारत के अंदर फिलम्स आई मार्च 2021 तक जितनी भी भारत के अंदर फिलम्स आई उन सारी फिल्मों को इकठा करके अलग-अलग श्रेनियों में बांट कर यह वार्ड दिया गया है यानि कि जनवरी 2019 से लेकर मार्च 2021 तक की सबसे उतक्रिष्ट सबसे बढ़िया जो अलग-अलग श्रेनियों की फिल्में है उन्हें ये अवार्ड दिया गया है और उस श्रेनी में एक श्रेनी आती है पंजाबी मूवीज की तो 67th National Film Award from the 2019 to March to 2021 के लिए ये बेस्ट पंजाबी मूवी जो है वो चुनी गई रब्दा रेडियो पार्ट तू रब्दा रेडियो पार्ट तू यह important है यह याद रखिए best male playback singer best male playback singer in all format in all languages चुना गया भी प्राग को ये भी एक पंजाबी सिंगर ही है इनका एक सौंग है तेरी मिट्टी केसरी मूवी की उसके लिए इन्हें best playback singer के तौर पर चुना गया ये भी याद रखिये कुछ एक्ट्रा बाते जो आपको याद रखनी है 67th national film award 2019 से लेकर मार्च 2021 तक best actor का award दिया गया मनोज बाजपई और दूसरे हैं धनुष मनोज बाजपई की एक web series है that is your भौंसले हिंदी में आती है भौंसले और धनुष की एक web series है that is your असुरन तामिल लेगविज के अंदर इन दोनों ने ये award share किया है तो 67th national film award 2019 से लेकर मार्च 2021 तक के लिए best actor का award दिया गया है भौंसले मनोज बाजपई जी को और धनुष असुरुन के लिए next 67th national film award best actress का award दिया गया है next 67th national film award 2019 best hindi film का award दिया गया है चिछोरे को चिछोरे मूवी है ये शुशान सिंग राजपूत की मूवी थी चिछोरे उसके लिए इन्हे बेस्ट मूवी का वाड दिया गया है इस question में पूचा गया guys कि भारत के एक former Indian player है जिनका नाम है इश्वर सिंग दियोल हाल ही में इनकी मृत्ति हुई है आपको बताना है कि इश्वर सिंग दियोल जो थे किस sport से किस scale से जुड़े हुए थे तो याद रहे ये जुड़े हुए थे athletics थे ये जुड़े हुए थे स्वानित किया गया था ठीक है जी तो कोशन कुछ इस त्रिक्के से बनेगा कि हाल ही में इश्वर सिंग दियोल जिनकी मृत्ति हुई है वह भारत की किस scale जगत से जुड़े हुए थे तो वह जुड़े हुए थे athletics से very very important next question आगे बढ़ते हैं अगले कोशन में आपसे पूछा गया है कि union education minister हमारे जो union education minister है रामेश पोकरियार उन्होंने अनौन्स किया है कि वह पंजाब के अंदर एक new kendriya विध्यालय याने की चैंदरिया विध्यालय स्कूल open करेंगी जिसको relevant करेंगे और ये स्कूल पंजाब के किस district अंदर ओपन होगा तो याद रहे यह open होगा चैंदरिया विध्यालय स्कूल И.I.T. रॉपट के अंदर very very important हाल ही में भारत के शिक्षा मंत्री ने अनाउंस किया है कि वो पंजाब के किस टिस्टी के अंदर एक नया केंद्रिया विद्याले नियू केविय स्कूल उपन करेंगे जिनकी स्ट्रेंथ जो है लगबग एक हजार बच्चों को पढ़ाने की होगी तो वो उपन किया जाएगा IIT रोपड के अं पहुन जाएगी यह बात भी आपको याद रखनी है अगली न्यूस के अंदर आपको पहले पता होना चाहिए इन्वेस्ट पंजाब पंजाब सरकार के एक योजना है जिसके तहट अलग लग इंडर्ट्रिस्ट को उध्योग पतियों को विदेशियों को प्रेडित किया ज करें ताकि पंजाब में जादा से जादा रुजगार और इंडर्ट्री आ सके और इन्वेस्ट पंजाब के जो CEO है रजजद अगरबार उन्होंने हाल ही में एक न्यूस रिलीस करी है जिसमें उन्होंने कहा है कि एप्रल 2020 से लेकर जनवरी 2021 तक फ्रॉम दा टाइम पिरेड आफ एप्रल 2020 से जनवरी 2021 के बीच में पंजाब स्टेट गवर्मेंट ने को लगबग 1000 करोड रुपे की FDI के प्रपोजल आए हैं FDI यानि की Foreign Direct Investment विदेशों से जो पैसा आता है उसे सरल बाशा में FDI कहा जाता है तो रजजद अगरबाल ने बताया कि एप्रल 2020 से लेकर ज पंजाब गवर्मेंट के पास 1000 करोड रुपे के FDI प्रपोजल आए हैं उनमें से जादातर जो बड़े बड़े मुटे मुटे प्रपोजल है वो मैं आपको बता देता हूं पहला प्रपोजल आया है राउंड ग्लास वेल बिंग ये एक USA-based company है इन्होंने कहा है कि ये स्पोर्स infrastructure को develop करेंगे खासकर पंजाब के मोहाली के अंदर क्लियर तो राउंड ग्लास वेल बिंग USA-based company है जिन्होंने परपोजल भेजा है कि वो पंजाब की state of art and of sports के अंदर जो की खासकर मोहाली में है उसके infrastructure को develop करना चाती है ताकि जो मोहाली के अंदर रहने वाले हमा की तो सही ट्रेनिंग फैसलिटी मिल सके और infrastructure मिल सके इसके लिवो मोहाली में चाहर सो 555 क्रोड रुपे इन्वेस्ट करना चाती हां दूसरी investment है वदेरा अपार्टमेंट की वदेरा अपार्टमेंट ने कहा है कि वह 230 क्रोड रुपे इन्वेस्ट करना चाते है रियलagered के के अंदर 270 क्रोड रुपे वो लुध्याना के अंदर इनिवेस्ट करेंगे नेक्स स्मार्ट ए लर्निंग ये एक न्यू योक बेस्ड कंपनी है सौफ्ट्वेर मैनुफेचरिंग कंपनी है और इन्हों ने कहा है वो पंजाब के अंदर 151 यानी की 158 क्रोड रुपे दा के लिए हैं एपरल 2020 से लेकर जनवरी 2021 के बीच में 1000 क्रोड रुपे के नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं इस कोशन के अंदर पूचा गया है कि हाल ही में पंजाब स्टेट की कौन सी ऐसी नेबर स्टेट या फिर यूटी है जहां पर पशुधन मेला सेलिब्रेट किया गया है ह आल ही में पंजाब के किस परोसी राज्य एवं यूणिन टेरेटरी के अंदर पशुधन मेला जो है सेलिब्रेट किया गया है तो यह सेलिब्रेट किया गया है जम्मू एंड कश्मीर में जम्मू एंड कश्मीर के अंदर यार लखे नेक्स्ट निउस लेते हैं वेरी वेरी important double star लगाईएगा very very important देखे सबसे पहले तो आपको algae पता होना चाहिए जैसे हम सरल बाशा में काई बोलते हैं काई बोलते हैं जो जरातर उन areas में होती है जहां पर जातर पानी बहुत जादा होता है जैसे नदी के किनारे किसी कुए के किनारे या फिर कोई ऐसी टैप जो लगातार चलती रहती है उसके किनारे तो उसी तरिक्के से एक red algae यानि की लाल कलर की काई होती है ठीक है बठिंडे के अंदर एक युनिवरस्टी है युनिवरस्टी का पता लगाया है फिर से सुनेगा मेरी दिबाध ध्यान से एलगी क्या होती है एक तरिक्के की काई और red algae यानिकी लाल कलर की काई दो नई परजातियों का पता लगाया है किसने पता लगाया है पता लगाने वाले जो दो परसन है बायलॉजिस्ट है वो बठिंडे की Central University के अंदर प्रोफेसर हैं बठिंडे की Central University के अंदर काम करते हैं और उन दो रड़ अलगी का नाम है याद रखिए हैपना इंडीका और हपना बुलाटा नाम की डो रड़ अल्गी याननि की यह सी वीड है यानि की समुंदर के किनारे पाए जाने वाले एक तृपधिके की काई है अब इसके ऊपर कोशन कैसे आएगा कोशन कुछ इस तरीके से आएगा ह consum कुछित इस तरीके कहा ने-एगा ह's अगला कोशन है कि हाल ही में किस शहर के अंदर शहीद भगत सिंग समारक का इनौग्रेशन किया गया है तेई मार्च उद दो हजार इक्षिस को हाल ही में भारत के किस शहर के अंडर शहीद भगत सिंग स्मारक का उधगाटन किया गया है तेई मार्च 2021 के अंडर सबसे पहले आपको याद रखे कि 23rd मार्च यह वो डेट है जब शहीद आजम भगत सिंग और उनके दो साथी सुकदेव और राजगुरु को शहादत दी गई थी फांसी दी गई थी तो इस साल तेई मार्च 2021 को उनकी शहादत को 90 साल यानिकि 90 यर्ज जो हैं कम्प्लीट हु दिल्ली के अंदर और इसका उद्गाटन खुद देश के एजुकेशन मिस्टर रामेश पोकरियाल के द्वारा किया गया रामेश पोकरियाल निशांग के द्वारा किया गया है यह याद रखेंगे एक तो तेई मार्च 2021 को श्रीद भगत सिंग राजगुरु और किये गये हैं और इनकी याद में एक शीद बागसिंग सिस्मारक का उद्गाटन किया गया है निव डेली के अंदर बाइद एजुकेशन मिस्टर राफ इंडिया एमाई क्लेर और नॉट यहां पर पंजाबी में भी हर एक चीज में ने लिखिया आप चाहो तो उसमें भी बढ़ते हैं डबल स्टार लगाईएगा अगर मैं एक्जामीनर होता तो यह जुरू डालता इसमें कहा गया है कि देखिए सबसे पहले आपको ओपन डिफेक्शन फ्री के बारे में पता होना चाहिए ओपन डिफेक्शन फ्री का मतलब क्या होता है खुले में शौच करने स मुख्त होना ऑपन डिफेक्शन फ्री क्या होता है खुले में शौचाले करने से मुख्त होना तो इस question में पूच्छा गया है कि हाल ही में पंजाब की कौंसी म्यूंसिपल कारपरेशन को ओपन डिफेक्शन free plus plus status दिया गया है तो ये दिया गया है अबोहर को आपको मैं एक बात बता दू स्वच भारत सरवेक्षन स्वच भारत सरवेक्षन 2019 के अंदर स्वच भारत सरवेक्षन 2019 के अंदर अबोहर बहुत ही ज़्यादा low position पे था भारत की सबसे गंदे शहरों में से आता था ये याद रखिए ठीक है मांसा नौर्थ हिंडिया का मांसा स्वच सरवेक्षन भारत 2019 के कॉरिंग मांसा नौर्थ हिंडिया का सबसे डटियस्ट प्लेस था तो अबोहर ने अपने आपको एक तरीके से अपग्रेड किया अपने आपको इस चैलेंज को एकसेप्ट किया अपने आपको साफ किया अब ये काफी आ गया चुका है अबोहर को इंप्रूव करने में सबसे बड़ा आथ था वहाँ पर चलाए गए एक अभयान का जिसका नाम था चोको अभोहर चोको अभोहर नाम का एक अभयान चलाया गया जी मैं आपफा पंजाबीज कहने है चोका रंग चोका वे होते चोको अभोहर बोल देने तक चोको अभोहर नाम का एक अभयान चलाया गया अभोहर को open defection free बनाने के लिए next आगे वढ़ते हैं इस question के अंदर पूछा गया है कि एक बहुत ही famous writer ठीक है जी writer कह सकते हैं साहित्यकार कह सकते हैं फिल्मों के अंदर बहुत सारी इन्होंने कहानिया लिखी उन्होंने उनकी सोमी birth anniversary celebrate करी गई है 8 March को ठीक है जी कौन से महान व्यक्ति की 8 March को सोमी 100th birth anniversary हमने celebrate करी है तो ये करीया है साहिर लुध्यानवी साहिर लुध्यानवी बहुत ही famous एपने समय के writer हुए है तो इनकी सोमी birth anniversary celebrate किया हाली में 8 March 2021 को इनके बारे में कुछ बाते जान लेते हैं 2013 में साहिर लुध्यानवी जी के नाम पर Indian government ने stamp जारी यानिक एक postal stamp जारी किया था यहां पर आप देख सकते हैं पांच रुपे की stamp जारी करी थी इनका जो जनम था 8 March 1921 को पंजाब के लुध्याना में हुआ था 25 October 1980 को लगबग 59 years of age के अंदर इनकी मृत्ती हुई थी ये एक poet थे, lyricist थे और एक बहुत बढ़िया writer थे याद रखीगा इसके इलावा इने 1977 के अंदर पदम श्री अवार्ड से नवाजा गया 1964 और 1977 के अंदर दो बार इने film fair अवार्ड भी दिया गया तो साहिर लोध्यानवी जी की हाल ही में सोमी बर्थ anniversary मनवाई है हमने 8 March को next आगे बढ़ते हैं important news है यह devil star लगाने वाली है लगा लीजिए इस news में पूचा गया है कि प्रथम विशव्यूद के अंदर world war 1 के अंदर एक sick fighter pilot का बहुत बड़ा योगधान था first world war के अंदर देखे first world war जो थी लगबग 1914 से लेकर 1918 के करीब यह चली है मेरी बात clear होगी के नहीं होगी तो वैसे officially इंडिया ने इसमें participate नहीं किया इंडिया ने officially second world war में किसी हद तक participate किया है लेकिन first world war के अंदर हमारे बहुत सारे पंजाब के कुछ सैनिक थे जिन्हों ब्रिटिश आर्मी जॉइन करी और वर्ल्ड वार के अंदर पार्टिस्पेट किया वर्ल्ड वार वन के अंदर एक सिख फाइटर पाइलेट था जिसकी याद में इंग्लेंड के साउथ हैंटन में एक मैमोरियल बनाया जाएगा आपको बताना है उस सिख फाइटर पाइलेट का नाम क्या है जिसके नाम पर इंग्लेंड के साउथ हैंटन में एक मैमोरियल बनाया जाएगा उनका नाम है सरदार हरदीत सिंग मलिक वेरी वेरी इंपोर्ट सरदाद हरदित सिंग मली के नाम पर UK के Southampton के अंदर एक memorial बनाया जाएगा यह भारत के नहीं बलकि England के अंदर पूरे ब्रिटेन के अंदर World War 1 के अंदर पार्टिस्पेड करने वाले पहले और इकलोते सिख फाइटर पाइलेट हुए है या तर्बन धारी पाइलेट हुए है very very important clear होगी बात के नहीं होगी ठीक है जी तो सरदार अर्दित सिंग मली के नाम पर UK के Southampton में एक memorial मनाया जाएगा very important next news लेते हैं जी इस question में पूछा गया है कि किसे हाल ही में पंजाब के chief minister ने अपना new principle यानी की मुख्या advisor मुख्या सलाहकार के तौर पर जिसे nominate किया है वो है परशांत किशोर तो परशांत किशोर वैसे एक बहुत बड़े political राजनितिकार हुए है ठीक है बहुत बड़े लोगों को इन्होंने election जिताया है हाल ही में आपने देखा होगा ममता बेनर्जी हुए कैप्टन अमरिंदर सिंग जब जीत किया थे उन सब के पीछे जो एक एक राजनिति है जो उनके पीछे एक तरिके की जिसको हम लोग कहते हैं कि जो पूरी की पूरी रानिति है वो परशांत किशोर की तैग करी हुई है यह बहुत बड़े political रानितिकार हुए हैं तो इन्ह अपना न्यू प्रिंसिपल एडवाइजर बनाया है कैप्टन अमरिंदर सिंग ने आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करेगा लाइक जुरूर करेगा थेंक्स सो मच